हेलो बच्चों, स्वागत है आपका विजेता सीरीज में, माई सेल्फ रौनक। और आज अपन बात करने वाले हैं application of integration, integral which is area under the curve, इसकी अपन बात करने वाले हैं। और यार ये चैप्टर बहुत आसान है, ठीक है, तो जिनकी भी मैथ्स है ना थोड़ी वीक है वो आप इस चैप्टर के ऊपर फोकस कर सकते हो, क्योंकि इसमें ज्यादा फॉर्मूला ये पूछता नहीं है और कुछ बेसिक से कर्व आपको याद होने चाहिए और आप इसका सवाल बिल्कुल आसानी से बना सकते हैं। चलिए चालू करते हैं। अभी तक अगर आपने वन शॉट वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप वो वीडियो देखिए, क्योंकि वहां पर उस वीडियो में मैंने सारे फॉर्म्स भी पढ़े और उसके साथ उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी करवाए। और आज के लेक्चर में अपन क्या करेंगे, आज के लेक्चर में अपन करेंगे जितने भी मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस है, जो पीवाईक्यूज भी हैं, ठीक है, और जो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और एनसीईआरटी के मेन क्वेश्चंस है वो सारे मैंने इसमें कवर कर लिए हैं। तो भाई चालू करते हैं इस लेक्चर को। देखें भाई, सबसे पहला सवाल आपको ये गिवन है बच्चों, अगर आपने इस क्वेश्चन में आ, या किसी भी क्वेश्चन में आपने अगर इसका कर्व अच्छे से बना लिया और एरिया निकाल दिया कि कौन सा एरिया आप मार्क कर दें कि कौन सा एरिया आपको निकालना है, और अगर वो आप निकालने में सक्षम हो गए ना तो आपका 50% ऑफ क्वेश्चन तो वहीं सॉल्व हो गया, ठीक है। तो आप देखें भाई, सबसे पहले कर्व अपन बनाते हैं, आपको बोला गया है वाई एक्सिस, ठीक है, तो एक तो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बना देते हैं जो मेनली अपने पास होती है। ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस आपने क्या किया, बना दिया, ये एक्स हो गया और ये आपके पास वाई हो गया। अगला अगला कर्व बनाना है बच्चों y is equal to cos x का। मुझे लगता है हर बच्चा जानता है cos x का कर्व कैसा होता है। जीरो पे इसका वैल्यू वन आता है और सिर्फ मुझे जीरो से पाई बाई टू बनाना है, तो ये वैल्यू मैंने पाई बाई टू बोल दी और ये कितना बोल दिया, जीरो। जीरो पे बच्चों इसका वैल्यू कितना आ जाता है, वन। अगला कर्व बनाना है y is equal to sin x का। देखें भाई ये कर्व कैसा बनेगा, अपन ग्रीन से बना लेते हैं बच्चों। जीरो पे sin x का वैल्यू जीरो होता है और पाई बाई टू पे इसका वैल्यू कितना होता है, वन। ये इस टाइप का आपके पास कर्व बन जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, जीरो से पाई बाई टू एक्स हो गया, ये एक्स जीरो और पाई बाई टू हो चुका है। अब बच्चों मुझे ये निकालना है एरिया बाउंड कौन सा हो रहा है, है ना भाई, ये भी तो निकालना है कि एरिया बाउंड कौन सा हो रहा है। तो मुझे ये बताओ क्या वाई एक्सिस आ रहा है क्या, ये वाई एक्सिस, ठीक है। तो अब ध्यान से देखना, अपन मार्क करते हैं वो एरिया, अपन कौन सा एरिया मार्क करते हैं जो अपन को यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। पिंक कलर ये आपका फेवरेट कलर है ना। चलिए देखें भाई, ये आपके पास ये वाई एक्सिस हो गया, ठीक है, y is equal to cos x हो गया और y is equal to क्या हो गया, sin x। अब मुझे ये बता सकते हो एरिया शेडेड वाला कौन सा आएगा, ये वाला। और ये वाला एरिया अब मैं इजीली निकाल सकता हूं, किस तरीके से निकालूंगा ध्यान से देखना बच्चों। ये वाला पॉइंट अगर तुम मुझे बता दो तो शायद ये सवाल आसानी से हो जाए। तो भाई आप क्या बोलेंगे, सर ये cos x और sin x का इंटीग्रेशन कॉमन पॉइंट है, यानी ये पॉइंट पे cos x किसके इक्वल हो रहा है, sin x के इक्वल हो रहा है, यानी tan x का वैल्यू यहां से कितना आ रहा है, वन। और tan x one कब होता है, जब x is equal to कितना होता है, पाई बाय फोर। तो ये वाला पॉइंट सर आपके पास आ जाएगा पाई बाय फोर। चलिए अब अगर ये पॉइंट आपके पास पाई बाय फोर आ गया, अब अपन निकालते हैं एरिया। एरिया जो अपन को शेड किया है उसका एरिया कितना बन रहा है, पहले तो इसको अपन शेड कर देते हैं अच्छे से, ध्यान से देखिए।
ठीक है, आप वहाँ पे अच्छे से शेड कीजिएगा, है ना, इसके वहाँ पे, ताकि टीचर को लगे हाँ भाई ये थोड़ा सा सीरियस है अपने क्वेश्चन को लेके, ठीक है। आप चाहें तो लाइन भी खींच सकते हैं, ये अपन ने शेड कर दिया। अब इस एरिया को निकालने के लिए ध्यान से देखना अपन क्या करते हैं, अपन यहाँ पे इसको लिखते हैं। आ, अगर मैं इसका एक्सप्रेशन लिखना चाहूँ तो मुझे ये बताओ क्या ये दो कर्व के बीच का एरिया है? कैसे भाई, ऊपर तो कौन सी बाउंड्री आ रही है कॉस एक्स की, और नीचे बाउंड्री आ रही है साइन एक्स की, और जीरो से पाई बाय फोर में मुझे इसका एरिया निकालना है, तो एरिया देखना एक्सप्रेशन क्या बनेगा, जीरो से लेकर पाई बाय फोर, है ना, और यहाँ पे क्या बनेगा f of x minus g of x, और साथ में कितना आ जाएगा डी एक्स। क्या ये बात सब लोग समझ पा रहे हैं? अब f x minus g x का मतलब जो ऊपर वाला कर्व है वो एफ एक्स और नीचे वाला कर्व क्या हो जाएगा जी एक्स, ठीक है। तो भाई यहां से आप सॉल्व करेंगे तो एरिया कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा इंटीग्रेशन जीरो से लेकर पाई बाय फोर, भाई ऊपर कर्व है कॉस एक्स का और नीचे कर्व है साइन एक्स का, तो cos x minus sine x और यहाँ कितना आ जाएगा डी एक्स। अरे इसका इंटीग्रेशन कितना आसान है बताओ, इसका इंटीग्रेशन होता है साइन एक्स और इसका होता है माइनस कॉस एक्स, तो प्लस कितना आ जाएगा कॉस एक्स फ्रॉम जीरो से लेकर पाई बाय फोर। भाई पाई बाय फोर रख दें, पाई बाय फोर रखेंगे तो बच्चों ये आ जाएगा one by root two, one by root two, ये हो जाएगा two by root two, minus zero रखने पे ये जीरो और ये वन, तो इसका आंसर किसके इक्वल आ गया रूट टू माइनस वन के। क्या ये हर बच्चा समझ पाया? तो इस टाइप का अगर सवाल आया दो नंबर में तो क्या तुम लोग कर पाओगे आसानी से? चलिए लिख लीजिए इसे। तो एरिया बिटवीन टू कर्व का ये एक सिंपल सा सवाल था। चलते हैं आगे, अगला सवाल ये रहा। अब देखिए भाई आपको क्या बोला गया, एरिया बाउंडेड निकालना है। ये फिर से इस टाइप का सवाल, देखो पैराबोला अगर तुम्हें नहीं बनाना आता है या तुम कंफ्यूज रहते हो कि सर पैराबोला ऐसा बनेगा या फिर ऐसा बनेगा, तो हमेशा याद रखना y is equal to x square का कर्व कैसा होता है, त्रिशूल, ठीक है, त्रिशूल जैसा होता है, ठीक है। तो भाई अगर त्रिशूल जैसा होता है तो भाई ये y is equal to x square type का ग्राफ है, तो आप इसका ग्राफ इजीली बना सकते हैं। भाई आपने y axis और x axis बना दिया। अब ध्यान से देखें, सबसे पहला कर्व अपन किसका बनाएंगे, पहला कर्व बनाएंगे y is equal to x square by four, ये ऐसा कर्व आ गया, देखो y is equal to x square by four. Second curve अपन किसका बनाएंगे, इस लाइन का। बच्चों ये लाइन बनाना बहुत आसान है, पहले भी मैंने बताया था, जिन्होंने नहीं सीखा वो देख लें। सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, y को जीरो करना है। जब y को जीरो करोगे तो x कितना आएगा, माइनस टू आएगा या नहीं आएगा, और अगर x माइनस टू आएगा तो यहां पे लिख दीजिए आप माइनस टू। अच्छा, जब तुमने x को जीरो किया तो y कितना आएगा, वन बाई टू, तो ये y कितना आ गया, one by two, one by two ऊपर होगा, है ना, ये वन बाई टू, ठीक है, ये पॉइंट कौन सा आ गया, वन बाई टू। अब आप क्या कीजिएगा, आप एक लाइन खींच लीजिएगा, ध्यान से देखें, ये लाइन ऐसी कुछ बन जाएगी।
है ना। इसका कलर चेंज कर लेते हैं, इस लाइन का कलर वाइट रख लेते हैं, ठीक है, दिख रहा है तुम्हें, ये रख लेते हैं, ये कलर की लाइन अपने पास हो गई, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, आपके पास लाइन बन चुकी है, आपके पास कर्व बन चुका है, आपको क्या बताना है, एरिया बाउंड क्या हो रहा है भाई, बताइए जल्दी से। तो देखो अब एरिया बाउंड निकालने के लिए मुझे ये बताओ, एक ये कर्व आ गया और एक ये लाइन आ गई, तो एरिया बाउंड कैसे निकालोगे? आप बोलोगे सर इन दोनों के बीच का जो एरिया है, इन दोनों के बीच का जो एरिया है वो मुझे निकालना पड़ेगा। अब वो कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखना बच्चों। अगर मैं इस एरिया की बात करूं, इस एरिया की अगर मैं बात करूं, ये एरिया ऐसा बन रहा है, ठीक है, ये एरिया ऐसा कुछ बन रहा है। अब ये एरिया कैसे निकालेंगे, तो भाई पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इनके इंटरसेक्शन पॉइंट निकालने पड़ेंगे। बिना इंटरसेक्शन पॉइंट निकाले ये नहीं निकाल पाओगे। अब इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना बहुत आसान है। आप क्या कीजिए, आप इन दोनों कर्व को कंपेयर कर लीजिए। दोनों कर्व को कैसे कंपेयर करेंगे बच्चों, यहां से y का वैल्यू कितना है, y is equal to कितना है, x स्क्वायर बाय फोर, और इसको क्या कर दीजिए, इसमें रख दीजिए, तो ये आ जाएगा x is equal to four y, इसकी जगह अपन ने लिख दिया एक्स स्क्वायर माइनस टू, सबको इधर लाए तो x square minus x minus two is equal to zero, इसके फैक्टर बन रहे हैं x square minus two x plus x minus two is equal to zero. भाई एक तो फैक्टर आ गया एक्स माइनस टू, एक फैक्टर आ गया एक्स प्लस वन, और ये किसके इक्वल आ गया जीरो, यानी एक्स का वैल्यू आ गया माइनस वन एंड टू। यानी मुझे ये पता चल गया ये वाला जो पॉइंट है, ये पॉइंट क्या है माइनस वन, और ये पॉइंट क्या है भाई टू। अब एरिया का एक्सप्रेशन निकालना आसान हो गया। क्या करोगे, एरिया का एक्सप्रेशन लिख दोगे इंटीग्रेशन फ्रॉम माइनस वन से लेकर टू, ऊपर वाले की बाउंड्री माइनस नीचे वाले की बाउंड्री, ठीक है भाई, यही काम अपन को करना है। अब ऊपर वाले की बाउंड्री, अब देखो बच्चों एक और चीज याद रखना, जब तुम लिमिट एक्स की रखोगे तो यहां पे वाई आएगा, तो वाई किसका लिखेंगे, वाई ऑफ लाइन लिख लीजिए, y of line minus y of curve and dx, ऐसा। तो भाई लिख लीजिए इसे, ये बन जाएगा माइनस वन से लेकर टू वाई ऑफ लाइन, यहां से वाई ऑफ लाइन कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा x plus two divide by four minus y of curve, यहां से कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर बाय फोर और dx। क्या ये एक आसान सा इंटीग्रेशन तुम लोग नहीं कर पाओगे? हाँ भाई ये तुमसे हो जाएगा ये नहीं होगा। और ये अगर तुमसे हो जाएगा तो क्या ये दो नंबर में अगर सवाल आता है, ये चार नंबर में भी आता है, तुम आसानी से कर पाओगे नहीं। तो ये चैप्टर बहुत आसान है, इसको अपन को अच्छे से टारगेट करना है, ठीक है, क्योंकि यार देखो अगर अगर इसका सवाल गलत हुआ ना, क्योंकि ये ये इसमें कुछ है ही नहीं करने के, भाई ये इंटीग्रेशन कितना आसान है ना भाई, ये वन बाय फोर बाहर निकाल दो, है ना, ये वन बाय फोर बाहर निकाल दो, इसका integration x square by two plus two x minus x cube divide by three, ये हो गया, लिमिट डाल दो माइनस वन से टू, और जैसे लिमिट डालोगे इसका आंसर आपको मिल जाएगा। क्या ये समझ में आ रहा है? लिख लें आप इसे।
इसे लिख लें। चलिए आगे चलते हैं, अगली बात करते हैं। बहुत प्यारा सवाल है। अब ये सवाल बच्चा बहुत गलती करता है, ठीक है, बहुत। उसका रीजन मैं बताता हूं, ध्यान से सुनना। देखो अभी मैं सॉल्व करूंगा, अब तुम मुझे इसमें गलती फाइंड आउट करके बताना अपन ने गलती कहां पे की है। ध्यान से सुने। आपको बोला है area of the region bounded by the curve y is equals to under root of 16 minus x square. भाई ये अपन को एरिया निकालना है और एक्स एक्सिस बोल रखा है। बच्चों अगर इसका कर्व मैं निकालना चाहूं तो दोनों साइड मैंने स्क्वायर किया तो y स्क्वायर किसके इक्वल आ गया 16 माइनस एक्स स्क्वायर के, यानी यहां से x square plus y square का वैल्यू कितना आ गया 60। क्या ये आ जाएगा क्या? और अगर ये आ जाएगा, मुझे ये बताओ किसका कर्व है ये? अरे ये तो एक सर्कल है जिसका सेंटर जीरो कॉमा जीरो है और रेडियस कितना है 4। और अगर तुम ये सर्कल बना लोगे तो तुम्हारा काम तो खत्म हो गया। ये सर्कल अपन ने बना दिया, ठीक है। अब बात आती है सर ये सर्कल अगर आपने बना दिया तो अब यहां पे एक्स एक्सिस अपन ने ले लिया, ये एक्स एक्सिस आ गया, तो गलती कहां पे हुई मुझे ये बताओ, ध्यान से सुनना भाई। y किसके इक्वल था under root sixteen minus x square के। अरे under root sixteen minus x square तो भाई एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, और अगर ये पॉजिटिव क्वांटिटी है तो y कभी नेगेटिव हो सकता है क्या? और अगर ये नहीं हो सकता तो ये ऊपर वाला कर्व नीचे वाला कर्व रखोगे या हटा दोगे? हटा दोगे। इसका मतलब आप क्या करना चाहते हैं, आप बोलना चाहते हैं सर आप एक काम कीजिए इसको हटा दीजिए, है ना, क्योंकि ये अपने कर्व में इंक्लूड नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? उसका रीजन यही है क्योंकि यहां पे अंडर रूट की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होती है और उससे मेरे पास जो y आ रहा है वो पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव। आप बोल दोगे सर ये तो पॉजिटिव होगा, मतलब y से पॉजिटिव यानी एक्स एक्सिस के ऊपर वाला ही चलेगा। अच्छा एक्स एक्सिस भी इंक्लूड करना है, ये भी ले लिया। अब मुझे ये बताओ भाई ये वाला एरिया मुझे कैलकुलेट करना है, ठीक है, अब मुझे ये वाला एरिया कैलकुलेट करना है। अगर ये वाला पॉइंट मैं निकालू तो ये वाला पॉइंट तो भाई माइनस फोर आ जाएगा, ये आपके पास कितना आ जाएगा फोर। अच्छा ये वाले एरिया को मैंने A1 बोल दिया, इस वाले एरिया को A2 बोल दिया। क्या तुम मुझे ये बता सकते हो सिमेट्री से A1 और A2 बराबर होंगे, है ना? हाँ, ग्राफ थोड़ा सा इधर उधर शिफ्ट कर देना। हाँ, A1 A2 के बराबर होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। इसका मतलब आप क्या बोलेंगे sir A1 is equal to कितना हो जाएगा A2, और अगर A1 A2 के बराबर हो जाएगा तो आप बोलना चाहते हैं सर एक काम कीजिए, आप एरिया निकाल रहे हैं तो उसको टू टाइम्स कर दीजिए, जीरो से लेकर फोर। क्या करना चाहते हैं? A2 वाले को निकाल के उसका टू टाइम्स, है ना, कैलकुलेशन आसान होगी। और जीरो से लेकर फोर, क्योंकि ये वाला पॉइंट क्या है जीरो, भाई यहां पे कितना आ जाएगा y ऑफ dx, भाई लिख दीजिए ये आ जाएगा area is equal to two multiply integration zero से लेकर four under root of sixteen minus x square. याद करो कल मैंने तुम्हें बताया था, क्या बताया था? दो फॉर्मुलाज। कौन कौन से फॉर्मुलाज थे, है ना भाई, ये फॉर्मुलाज मैं यहां लिख देता हूं, यहां पे लिख देते हैं।
एक सेकेंड यहां लिख लेते हैं, under root of a square minus x square का इंटीग्रेशन। भाई ये क्या बनता था याद कर लो, x upon two under root a square minus x square plus a square by two. अगर ये वन अपॉन में होता तो इसका इंटीग्रेशन होता sine inverse x upon a plus c. क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? और अगर ये तुम्हें समझ में आ रही है तो भाई यहां पे ये फॉर्मूला लगा पाओगे। देखो भाई ये फॉर्मूला लगाया, area is equal to two times of, यहां आ जाएगा x upon two under root of sixteen minus x square plus a square, a square sixteen है, a square upon two sine inverse, sine inverse में कितना आ जाएगा एक्स अपॉन फोर, जीरो से लेकर कितना आ जाएगा फोर। भाई एक काम कीजिए, इसके अंदर फोर रख दीजिए, तो एरिया इज इक्वल टू हो जाएगा टू मल्टीप्लाई, ये तो जीरो बन गया, प्लस एट, यहाँ पे साइन इनवर्स कितना आ जाएगा वन, और जीरो पे तो बच्चों ये भी जीरो और ये भी कितना आ जाएगा जीरो। इसका मतलब ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, area is equal to sixteen multiply pi by two, और इसका आंसर किसके इक्वल आ जाएगा एट पाई। वैसे इसको डायरेक्ट भी कर सकते थे, अगर अगर ये एक नंबर में आता तो डायरेक्ट कैसे करता बच्चों, ये सर्कल है और सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर यानी सिक्सटीन पाई, पर इसका आधा ही लेना है तो ये कितना हो जाएगा एट पाई। क्या ये बात तुम समझ पा रहे हो? गर्मी देख सकते हो तुम राजस्थान की, ठीक है, और आज यहाँ पे आंधी आ रही है, ठीक है, तो थोड़ी सी गर्मी ज़्यादा है, ठीक है, स्टूडियो में आज थोड़ी सी दिक्कत है, पर कोई बात नहीं, है ना। तुम्हारा डेडिकेशन मुझे मिलता, तुम्हारा तुम्हारी तरफ से मोटिवेशन मुझे मिलता रहता है। हर लेक्चर में मैं देखता हूँ कि कितने बच्चे हैं लगातार भाई वो पढ़ रहे हैं और हर एक अपना जो सपना है वो साकार कर रहे हैं, वो हर एक टीचर को मोटिवेट करता है, ठीक है, और तुम्हारी तरफ से ये मोटिवेशन मेरे लिए काफ़ी है, ठीक है। कितने बच्चे हैं दिल देते हैं, ठीक है, और <laughs> उससे अच्छा एक कमेंट टीचर के लिए क्या हो सकता है। चलिए चालू करते हैं, इसका आंसर एट पाई आ जाएगा और स्क्वायर यूनिट तुम लोग लिख ही देना, स्क्वायर यूनिट। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, अगली बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस टाइप का सवाल है, ध्यान से देखें बच्चों, ये चार नंबर में आने के इसके आसार है और इसकी कैलकुलेशन थोड़ी सी लंबी जाती है। आपको क्या बोला गया, आपको एक सर्कल बनाना है। चलिए इस सर्कल को अपन बना लेते हैं, सर्कल को अपन बना लेते हैं। देखें भाई ये अपन ने सर्कल बना लिया। सर्कल बनाने के बाद इसने बोला है फर्स्ट क्वाड्रेंट और एक्स एक्सिस, तो भाई एक लाइन बना लेते हैं, यहाँ पे अपन एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना लेते हैं। ये आपके पास आ गई वाई एक्सिस और ये आपके पास क्या आ गई एक्स एक्सिस, ठीक है। ये अपन ने यहाँ पे ऐसा बना लिया। अब बच्चों ये बन गया है तो मुझे ये बताइए अब आपको क्या बनाना है, एक लाइन बनानी है y is equal to x. अब ये line y is equal to x आप इजीली बना सकते हैं, ग्रीन पेन से बना लें, ये y is equal to x एक अपनी लाइन हो गई। बच्चों ये लाइन भी अपने पास बन चुकी है। अब एरिया बाउंड करना है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में बनाना है, एनक्लोज्ड बाय कि क्या बोल रखा है, x axis y is equal to x, x axis y is equal to x and this circle. अगर मैं आपसे सिर्फ इतना सा पूछना चाहूं कि एरिया बाउंड कौन सा हो रहा है, तो देखें एक तो अपने पास एक्स एक्सिस है, है ना। एक y is equal to x है और एक आपके पास ये कर्व है, ऐसा ये एरिया बाउंड हो रहा है। अब मुझे ये एरिया निकालना है, तो मुझे पहले ये बताओ, ये बताओ भाई ये वाला पॉइंट तो कितना आ गया जीरो, और अगर इसके अंदर तुम y को जीरो करोगे तो x स्क्वायर कितना हो जाएगा 32, यानी x कितना आ जाएगा फोर रूट टू, है ना, पॉजिटिव फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो ये वाला पॉइंट कितना हो गया फोर अंडर रूट टू। अब मैं चाहता हूं ये वाला पॉइंट जो है, ये वाला पॉइंट निकल जाए। ये पॉइंट किस तरीके से निकाल सकते हैं बच्चों, ये किस किस का इंटरसेक्शन है, एक तो लाइन और एक सर्कल का, तो इन दोनों का इंटरसेक्शन कैसे निकालेंगे, तो भाई यहाँ पे y is equal to x इसके अंदर रख दीजिए, तो ये आ जाएगा x square plus x square is equal to thirty two, यानी x स्क्वायर यहाँ से कितना आ जाएगा सिक्सटीन, यानी x कितना आ जाएगा फोर, यानी ये पॉइंट क्या हो गया फोर। अब मुझे ये एरिया निकालना है, इस एरिया को निकालने के लिए ध्यान से देखिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले सबसे पहले मैं कर, स्टार्ट करूंगा जीरो से लेकर फोर तक, है ना। तो भाई एरिया किस तरीके से निकाला जाएगा, ये दो कर्व के बीच में एरिया नहीं है, बस इसमें क्या है दो अलग अलग छत है, यहां पे छत लाइन की है और यहां पे छत सर्कल की है। तो ध्यान से देखिए इसका बनेगा जीरो से लेकर four y of line, y of line कितना है बच्चों x d x, plus plus कितना आ जाएगा फोर से लेकर फोर रूट टू, और यहां पे y ऑफ सर्कल, इस सर्कल का y आ जाएगा under root of thirty two minus x square और dx। बच्चों इसका इंटीग्रेशन तो आप इजीली कर सकते हो, x square by two from zero से लेकर फोर, और ये कितना आ जाएगा आपके पास एट। अब बात आती है सर इसका इंटीग्रेशन, याद करो अभी सिखाया था, क्या था भाई ये इस फॉर्मूले को यूज करोगे तो आपके पास कितना बनेगा, ये बन जाएगा भाई x upon two under root of thirty two minus x square plus a square, a square thirty two है तो a square by two sine inverse, sine inverse में x अपॉन ए, और लिमिट डाल दीजिए, लिमिट कहां से कहां तक है, इसके लिमिट है फोर से लेकर फोर रूट टू तक। चलिए अब आगे चालू करते हैं बच्चों, इसमें फोर रूट टू डालो, देखो ये जीरो हो जाएगा, है ना, फोर रूट टू का स्क्वायर थर्टी टू होता है, ये कैंसिल हो जाएगा, और इसमें फोर रूट टू डाला तो बच्चों ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा sixteen multiply sine inverse one which is pi by two minus, बच्चों फोर रखा, फोर रखने पे ये कितना आ गया टू मल्टीप्लाई फोर इसमें रखा तो फोर, ठीक है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है ना, sixteen thirty two minus sixteen sixteen, और ये, और यहां पे रखोगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा sixteen multiply sine inverse one by root two which is pi by four. चलिए इसको सॉल्व करते हैं बच्चों, देखो ये आठ से इस आठ को आप क्या कर सकते हैं कैंसिल, ये कितना आ जाएगा आपके पास एट पाई माइनस ये आ जाएगा फोर पाई, और एट पाई माइनस फोर पाई को आजकल मार्केट में फोर पाई के नाम से भी जाना जाता है, तो इसका आंसर कितना आ गया फोर पाई स्क्वायर यूनिट। क्या ये सवाल अगर चार नंबर में आएगा तो तुम कर पाओगे? तभी कर पाओगे जब ये फॉर्मूला तुम याद कर पाओगे, ठीक है। लिख लो इसे, इसे लिख लो जल्दी से।
जल्दी से लिख लें, चले आगे, आगे चलते हैं। अगला टाइप का जो सवाल इसमें बन सकता है ये देखो, अब, अब ये वाला जो सवाल है बहुत आसान है और ये तुम अब आसानी से भी बना सकते हो। पहले इसका मैं तुम्हें एक फिगर बना देता हूं, सॉल्यूशन तुम्हें करना है। Y is equals to, uh, x is equals to y square कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा या ऐसा? तो तुम बोलोगे सर ये तो ऐसा बनेगा, है ना, क्योंकि ये त्रिशूल नहीं है, ये ऐसा बन जाएगा, ठीक है। अगला, अगला आपको बोला है y is equals to x upon two. बच्चों y is equals to x upon two एक ऐसी ओरिजिन से जाती हुई लाइन होगी, ठीक है। अब इन दोनों का इंटरसेक्शन निकालना है तो आप एक काम कीजिए, y की जगह या फिर x की जगह टू वाई रख दीजिए, इसके अंदर रख दीजिए, या फिर y की जगह x बाई टू रखा तो x अपॉन टू का whole square is equals to x, यानी x स्क्वायर कितना आ जाएगा फोर एक्स, यानी x का वैल्यू कितना आ जाएगा जीरो और फोर। बच्चों यहां पे ये पॉइंट तो जीरो आ गया और ये पॉइंट कितना आ गया फोर। क्या तुम एरिया का एक्सप्रेशन लिख सकते हो? क्या ये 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 तुम आ, वो समझ पा रहे हो कि ये कौन से फॉर्म से बनेगा? एरिया बिटवीन टू कर्व्स है ना। तो भाई एरिया का फॉर्मूला क्या बनेगा, ये बन जाएगा जीरो से लेकर फोर, ऊपर वाले का छत, ऊपर वाले की y which is under root of x minus नीचे वाले का y which is x upon two. और क्या इसको सॉल्व कर सकते हो? भाई कमेंट बॉक्स तुम्हारा है, फिर से इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि कितने बच्चे इसको कर पा रहे हैं, ठीक है। देखो मुझे तभी पता कर चल पाएगा कि तुम लोगों से सवाल बन रहे हैं या फिर नहीं बन रहे, क्योंकि देखो अब आ, तुम्हारे मोबाइल से निकल के तो मैं नहीं आ सकता, पर हाँ कमेंट बॉक्स में जब तुम्हारे आंसर्स में, और मैं देखता हूँ रेगुलर बेसिस पे, और कई बच्चे बोलते हैं सर इस कैलकुलेशन में हमें दिक्कत आ रही है, ये आ रही है, तो अगले लेक्चर से मैं ये ध्यान रखता हूं कि मुझे कितनी कैलकुलेशन और अपनी इंक्रीज करनी है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि ये वाली कैलकुलेशन कई बच्चों से ना हो, है ना, एक एग्जाम्पल के तौर पे। तो मैं अगले लेक्चर्स में अब देखूंगा कि अगर तुमसे नहीं हो रही है तो फिर मैं अगले में वो इंक्लूड कर लूंगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। ये रहा बच्चों, ये एक स्टैंडर्ड सवाल है और ये आपको इस फॉर्म में भी पूछ सकता है कि भाई x square upon a square है plus y square upon b square है और इज इक्वल टू वन है। आपको इन दोनों में से कोई सा भी फॉर्म ये पूछ सकता है और आपको क्या करना है, इसका एरिया बताना है, ठीक है। ध्यान से देखिए, अपन जनरल के लिए कर देते हैं, ठीक है, और फिर आप ए बी का वैल्यू निकाल के इसको सॉल्व कर लीजिएगा। पहले बताओ इसका कर्व कैसा बनेगा। ये एक इलिप्स है और इलिप्स है और ये एक्स की तरफ झुका हुआ है क्योंकि एक्स के नीचे वाली वैल्यू ज्यादा है। इसका मतलब आप y को जीरो करना, एक्स का वैल्यू आ जाएगा प्लस माइनस फाइव। ये कुछ इस तरीके से आपके पास इलिप्स बन जाएगा। अब बच्चों अगर ये इलिप्स बन गया है तो ध्यान से देखिए, ये आपके पास y एक्सिस हो गया, ये आपके पास क्या हो गया x एक्सिस, ये आपके पास ओरिजिन हो गया, ये पॉइंट आपके पास फाइव हो गया और ये पॉइंट आपके पास माइनस फाइव हो गया, ये फोर हो गया और ये कितना हो गया माइनस फोर। अब मुझे ये एरिया निकालना है, ठीक है, पूरा एरिया। मुझे बताओ क्या तुम पूरा एरिया निकालोगे? नहीं, मैं क्या करूंगा, मैं सिर्फ ये वाला एरिया निकालूंगा। इसको ए वन बोल दिया, ए टू बोल दिया, ए थ्री बोल दिया और ए फोर बोल दिया।
बच्चों टोटल जो एरिया है वो किसके इक्वल है, A one plus A two plus A three plus A four, क्योंकि ये सिमेट्रिक है और अगर ये सिमेट्रिक है तो ये फोर टाइम्स ऑफ कितना हो जाएगा, ए वन। अब बच्चों ए वन कैसे निकालोगे मुझे बताओ, तो आप क्या लिख दोगे, a is equal to four multiply integration zero से लेकर फाइव, कहां से कहां तक, जीरो से लेकर फाइव, और किसका y, इसका y, इसका y क्या होगा बच्चों ध्यान से देखना है ना, जैसे अपन इसके लिए या फिर b भी लिख सकते हो आपको अगर वैसे लिखना है तो, तो आप लिख लीजिए जीरो से लेकर, है ना, जीरो से लेकर यहां से y निकाल लीजिए इससे, तो y square upon sixteen is equal to इसको इधर लाए तो twenty five minus x square upon twenty five. क्या इससे y निकाल पाओगे, इसका y कितना आ जाएगा बता सकते हो, तो ये आ जाएगा four upon five, four upon five under root, under root twenty five minus x square. तो बच्चों एरिया का एक्सप्रेशन बन जाएगा सिक्सटीन अपॉन फाइव मल्टीप्लाई ये बन जाएगा x upon two under root twenty five minus x square plus a square upon two, और यहाँ आ जाएगा sine inverse x upon five. From limit कहां से कहां तक है, जीरो से फाइव तक। बच्चों फाइव रख दो, ये आ जाएगा sixteen upon five into five इसमें रखा तो जीरो है ना, और इसमें फाइव रखा तो twenty five upon two into five रखने पे पाई बाय टू और माइनस जीरो पे ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। क्या ये सॉल्व कर पाओगे तुम? देखो फोर से फोर गया, four into five into pi which is equal to twenty pi, और अगर तुम इसके लिए निकालते तो ये बन जाता पाई ए बी, सेम इसी तरीके से, तो इसका आंसर कितना हो जाता आपके पास पाई ए बी, और आप इसको इजीली सॉल्व कर लेते। लिख लें भाई इसे जल्दी से, जल्दी से लिख लें। चलिए, हाउ इज द जोश? जोश हाई है क्योंकि ये चैप्टर बहुत आसान है और आपको इस पर पूरा फोकस करना है, ठीक है। चलते हैं आगे, आगे चलते हैं, अगली बात करते हैं और किस टाइप का सवाल ये बन सकता है। ये इनइक्वालिटी वाले जो भी सवाल है ये भी बन सकते हैं। बच्चों इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी वाले सवाल में क्या करते हैं ध्यान से देखें। सबसे पहले जहां भी इनइक्वालिटी है उसकी जगह इक्वल टू करके इसका कर्व बनाए। सबसे पहले अगर यहां इक्वल टू किया तो बच्चों ये बन गया x square plus y square minus two a x is equal to zero. बच्चों ये तो एक सर्कल है, इसका परफेक्ट स्क्वायर बना दीजिए आप, प्लस वाई स्क्वायर और दोनों साइड ए स्क्वायर ऐड करके ऐसा आप इसको बना सकते हैं। कैसे? X square minus two x plus a square, और ए स्क्वायर इधर ऐड किया तो इधर भी करके ये एक सर्कल बन गया जिसका सेंटर ए कॉमा जीरो है और रेडियस कितना है ए। और दूसरा आपको क्या बोल रखा है, दूसरा आपको यहां से बोल रखा है y square is equal to two a x, y square is equal to कितना है ए एक्स। चलिए इसका सर्कल और ये बना देते हैं। सबसे पहले आपने क्या किया, एक सर्कल बना दिया है ना, ये मैंने क्या बोल दिया यहाँ पे आ, इसको ए बोल देते हैं है ना, और ये ए कॉमा जीरो, तो ये इस तरीके से आपके पास एक सर्कल बन जाएगा।
ठीक है, बाय डिफॉल्ट मैंने ए पॉजिटिव ले लिया, आप ए नेगेटिव भी ले सकते हैं, ठीक है। अगला नेक्स्ट बोला है वाई नेगेटिव होना चाहिए, मतलब ये नीचे वाला कर्व होना चाहिए। और अगला क्या बोला गया, अगला आपको बोला गया y square is equal to a x. बच्चों अगर मैं इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना चाहता हूं तो मैंने क्या किया, y square is equal to x इसमें रखा तो x square plus a x minus two a x is equal to zero. तो यहां से एक्स स्क्वायर का वैल्यू कितना आ गया ए एक्स, यानी एक्स कितना आ गया जीरो और ए, मतलब एक तो एक्स का वैल्यू जीरो होगा और एक एक्स का वैल्यू कितना होगा ए, मतलब आपका जो कर्व है वो किस तरीके से बनेगा, ये इस तरीके से आपके पास बन जाएगा, है ना। ये तो एक ऐसा पैराबोला आपके पास बन जाएगा। अब बच्चों आप यहाँ पे एरिया बाउंडेड देख पा रहे हो, आपको ये दिखेगा ये भी है और ये भी है, पर एक और चीज देखना, यहाँ पे y क्या होना चाहिए नेगेटिव और x भी क्या होना चाहिए नेगेटिव, है ना। आ, एक second, x y less than equal to zero होना चाहिए, x negative होना चाहिए, x नेगेटिव होना चाहिए, ये हटा दो यार, ये हटा दो, है ना, ये गलत छप गया, x नेगेटिव होना चाहिए, बस इतना से, ठीक है। और अगर x नेगेटिव होना चाहिए तो ध्यान से, y नेगेटिव होना चाहिए तो ये वाला, क्योंकि x नेगेटिव हो गया तो फिर तो कोई कर्व बन ही नहीं रहा है, ठीक है, ये इसमें कर्व बन ही नहीं रहा है, तो ये वाला जो एरिया है वो आपके पास बन जाएगा, ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये वाला एरिया आपके पास बन जाएगा। अब इस एरिया को कैसे निकालेंगे तो बच्चों देखें ध्यान से, एरिया इज इक्वल टू क्या बन जाएगा, इंटीग्रेशन जीरो से लेकर ए, है ना, ऊपर वाले का y माइनस नीचे वाले का y। अब यहाँ पे इसका y आप निकाल सकते हैं, है ना भाई, ऊपर वाले का y एक आपके पास पैराबोला है और उसका y कितना आ रहा है under root of a x minus इसका y। बच्चों इससे y आप इजीली निकाल सकते हो, इसको इधर लेकर आ जाओ, ये बन जाएगा, ये क्या बन जाएगा a square minus a minus x का होल स्क्वायर का रूट एंड डी एक्स। क्या अब इसका इंटीग्रेशन तुम लोग कर पाओगे? और इसका इंटीग्रेशन अगर तुम लोग कर पाओगे ये तो आसानी से हो जाएगा। और ये वही formula a square minus x square का, और किसी को दिक्कत है तो ए माइनस एक्स को टी मान के भी वो सॉल्व कर सकता है। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कीजिएगा और इसका आंसर निकाल लीजिएगा। कर लोगे, चले आगे, है ना, कैलकुलेशन है, अब कर पाओगे, करूं या मैं, हो जाएगा ना इसको, कर लोगे ना, हाँ देख लो, नहीं तो बता देता हूँ, है ना, नहीं तो बोलोगे रौनक सर कैलकुलेशन नहीं करते हैं, है ना। एक्स की power three by two upon three by two from zero से लेकर है, ठीक है ना, और माइनस माइनस इसका इंटीग्रेशन कर लो भाई। अब ध्यान से देखना, अब कि जिनको कंफ्यूजन है वो a माइनस एक्स को टी मान ले, ठीक है, सबसे बढ़िया चीज a माइनस एक्स को टी माना तो इंटीग्रेशन जीरो से लेकर a अंडर रूट कितना दे रखा है a square minus a minus x का होल स्क्वायर, ये आएगा ना, है ना, तो या x माइनस ए लिख लो इसको, है ना, x माइनस ए लिख लो, ठीक है, x माइनस ए का होल स्क्वायर। तो x माइनस ए को आपने क्या कर दिया, टी मान लिया, तो लिमिट क्या हो जाएगी, माइनस ए से जीरो, ठीक है, और a square minus t square और माइनस डी टी। तो भाई अब तो इजीली ये तुमसे सॉल्व हो जाएगा।
ठीक है। चलें आगे, आगे चलते हैं, अगली बात करते हैं ये। तो अच्छा एक और चीज, अब आप बोलोगे सर ये इनइक्वालिटी का मतलब क्या है? अरे हाँ, वो तो बताने भूल गया, रुको, ये तो अपन ने सीधे सीधे सर्कल, बच्चों ये लेस देन इक्वल्स टू था और लेस देन इक्वल्स टू पता करना है तो आप एक काम कीजिए, इस कर्व, ये जो सर्कल बना है ना, इसके अंदर का एक कोई भी पॉइंट ले लो, जैसे ये पॉइंट है ए कॉमा जीरो, अब ए कॉमा जीरो इसमें रखो, क्या इसको सेटिस्फाई कर रहा है? कर रहा है। और अगर इसको सेटिस्फाई कर रहा है तो इस सर्कल के तो अंदर वाला पार्ट लेना है और x square minus a x, ठीक है ना। तो इसमें भी आप एक काम कीजिए, ये ए कॉमा जीरो रख लीजिए, ए कॉमा जीरो इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तो इसके बाहर वाला पार्ट, तो इसके बाहर है ना, ये कर्व के बाहर और ये सर्कल के अंदर, तो यही रीजन आपका बाउंड हो रहा है, ठीक है। ये मैं बताना ही भूल गया, ठीक है, ये वाली चीज आपको देखनी है। चलिए आगे चलते हैं, अगली बात करते हैं। ये, ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है और इसको यार अच्छे से करके जाना, ठीक है, क्योंकि ये तुम्हारे, अ, चार या छह नंबर में जो भी है आने के चांसेस है, मैक्सिमम मार्क्स इसमें आ, आ, वो पूछ सकता है, क्योंकि इसमें देखो तीन चीजें पूछी गई है, तीन एरिया वो निकालना चाहता है। सबसे पहले y square is equal to four x. चलिए अब इसको पहले अपन ड्रॉ कर लेते हैं। बच्चों इसको ड्रॉ करने के लिए आपने सबसे पहले बना दिया y square is equal to four x, दूसरा कर्व आप बनाएंगे x square is equal to four y इस तरीके से, और तीसरा आप क्या बना देंगे, तीसरा x is equal to zero, x is equal to four, x is equal to zero, x is equal to four, है ना। ये दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आप इजीली निकाल सकते हैं, ये फोर ही आएगा, x is equal to four, y is equal to zero and y is equal to four. ये y axis है और ये आपके पास क्या है, x axis, और ये जीरो। देखें भाई, अब यहां पे आप देख पा रहे हैं, है ना। अब आप बोलेंगे सर ये इंटरसेक्शन पॉइंट फोर कॉमा फोर ही क्यों आया? तो बच्चों इन दोनों को सॉल्व कर लो ना, यहां से x का वैल्यू यहां पे रख दो, है ना, यहां पे से x का वैल्यू यहां रखा तो y स्क्वायर अपॉन फोर का whole square is equal to four y, तो y की power four is equal to sixty four y. तो यहां से एक तो y is equal to zero आ गया, एक y cube कितना आ गया सिक्सटी फोर, तो यहां से y कितना आ गया फोर, ठीक है। अब, अब मैं यहां पे आप देखोगे तीन रीजन बन रहे हैं, कौन कौन से, ये ए वन, ये ए टू और ये ए थ्री। अब ये क्या बोल रहा है कि भाई आपको प्रूव करना है ये तीनों जो रीजन है वो इक्वल है, मतलब अपन को प्रूव क्या करना है कि ए वन, ए टू और ए थ्री क्या है, बराबर है, ये आपको प्रूव करना है। और अगर आप ये प्रूव कर पाए तो आपका सवाल सॉल्व हो गया। अब बच्चों इसको प्रूव करने के लिए ध्यान से देखिए, सबसे पहले अपन किसकी बात करते हैं, ए थ्री की, वो आसान है निकालना। बच्चों ए थ्री किसके इक्वल आएगा तो लिख लेते हैं a three is equal to integration x is equal to zero से लेकर x is equal to four. अब बच्चों ये वाला जो कर्व है ये y is equal to x square वाला होता है, ठीक है, तो y is equal to कितना आ जाएगा x square.
by four, x square by, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अगर तुमने ये एक्स स्क्वायर बाय फोर लिख दिया तो बच्चों मुझे ये बताओ, यहां पे x की लिमिट चल रही है तो यहां पे y किसके इक्वल आ जाएगा, एक्स स्क्वायर बाय फोर और कितना आ जाएगा dx। अब बच्चों इसका इंटीग्रेशन तो आसानी से कर लोगे, ये आ जाएगा x cube divide by twelve from zero से लेकर फोर, और जैसे ही फोर रखोगे आ जाएगा सिक्सटी फोर बाय ट्वेल्व, और आप कैंसिल करोगे तो सिक्सटीन बाय थ्री, कितना आ जाएगा सिक्सटीन बाय थ्री। चलिए ये तो अपने पास क्या आ गया ए थ्री। अब बच्चों मैं क्या निकालना चाहता हूं ए वन, है ना, सेकंड चीज जो निकालेंगे वो ए वन है। बच्चों ए वन कैसे निकालोगे तो ध्यान से देखना, अब लिमिट तुम x की जगह y की लगा दो, है ना, तो y is equal to zero से लेकर y is equal to four लिख लो, y is equal to zero से लेकर y is equal to four। अब बच्चों यहाँ पे y आएगा या x, तो ये वाली जो बाउंड्री है, ये बाउंड्री किसकी है, ये बाउंड्री है x is equal to y square by four की। तो यहाँ पे x आना चाहिए था, तो उसकी जगह मैंने क्या लिख दिया y स्क्वायर बाय फोर और dy। बच्चों इसका इंटीग्रेशन कर सकते हो, y cube divide by twelve from zero से लेकर फोर, और ये किसके इक्वल आ जाएगा sixty four divide by twelve which is equal to sixteen by three. अब बच्चों बात आती है सर ए वन और ए थ्री तो बराबर आ गए, अब मुझे ए टू बराबर करना है। तो बच्चों ये तो area between the two curve है ना, और अगर दो कर्व के बीच में, टू कर्व्स के बीच में अगर आपको एरिया निकालना है तो आप क्या करोगे, जीरो से फोर, ऊपर वाले का y माइनस नीचे वाले का y। और मैं इससे भी अच्छा चीज बताता हूं, ध्यान से देखना बच्चों, मुझे ये बताओ क्या ये व्हाइट वाला एक स्क्वायर बन रहा है क्या, और एरिया ऑफ स्क्वायर अपन क्या बोलेंगे, यहां लिख लीजिए, सिंस एरिया ऑफ, इसको ओ बोल दिया, इसको ए बोल दिया, इसको बी बोल दिया और इसको सी बोल दिया। Since area of square O A B C is equal to कितना होगा सिक्सटीन स्क्वायर यूनिट। अब मुझे ये बताओ एरिया ऑफ स्क्वायर किस किस से बन रहा है, ए वन और ए टू और ए थ्री से। तो यहां पे आप ये भी लिख सकते हो A one plus A two plus A three and this is equal to कितना आ जाएगा सिक्सटीन। अरे बच्चों ए वन और ए थ्री पता है, क्या ए टू निकाल पाओगे? तो ये sixteen by three plus sixteen by three plus A two plus sixteen by three is equal to sixteen. तो यहां से ए टू का वैल्यू किसके इक्वल आ गया सिक्सटीन बाई थ्री के, यानी ए टू आपके पास कितना आ गया सिक्सटीन बाई थ्री, और ए वन आ गया, ए टू आ गया, ए थ्री आ गया, क्या ये तीनों बराबर आ गए? और अगर तीनों बराबर आ गए तो ये, और पर किसी बच्चों को अगर मन नहीं भरे कि सर हम तो ऐसे नहीं करेंगे, तो क्या करेगा वो एरिया का एक्सप्रेशन लिख लेगा जीरो से लेकर फोर, ऊपर वाले का वाई माइनस नीचे वाले का वाई, और इस तरीके से वो बिल्कुल सॉल्व कर सकता है। इसे आप लिख लीजिए, लिख लीजिए, ठीक है, आ, जल्दी से आप लिख लें। चलते हैं फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लिख लिया, चलें आगे, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। अगला सवाल ये रहा, देखें भाई सवाल क्या बोलता है। सवाल ये बोलता है area in the first quadrant use by y axis and close by y axis, ठीक है, और सर्कल, ये ये क्वेश्चन अपन कर चुके हैं, ठीक है। अगर आप देखो तो वाई, आ, ये एक सर्कल हो गया, ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हो गया, और y is equal to x हो गया।
और क्या बोला गया है, वाई एक्सिस। और अगर वाई एक्सिस लोगे, ये लोगे, तो क्या ये, अब देखो इसमें और उस सवाल में अंतर क्या था, वो एक्स एक्सिस में बोलता था, है ना भाई, वो बोल रहा था एक्स एक्सिस में, इसने वाई एक्सिस में पूछ लिया, कुछ अंतर है क्या? नहीं, आंसर सेम आएगा। अब वही कमेंट बॉक्स में बताना क्या इसका आंसर भी वही वो पुराने वाले क्वेश्चन की तरह ही सेम आ रहा है या फिर नहीं आ रहा, सेम। अब ये एरिया एक्स की बजाय निकालने में आप क्या करेंगे, वाई में निकालेंगे और इस तरीके से आपका ये सॉल्व हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं अगले सवाल की। Using integration find the area, ये आपके NCERT का सवाल है, ध्यान से देखें। इस सवाल को करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इसका मॉड बनाना पड़ेगा। मॉड का ग्राफ आप इजीली बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे ध्यान से देखिए। अगर आप देखेंगे y, y is equal to mod of x plus one और साथ में प्लस वन, तो भाई यहां पे आप इसका ग्राफ किस तरीके से बनाएंगे, x को भाई देखें यहां पे x प्लस वन जीरो कब होता है, माइनस वन पे आपने लगा दिया माइनस वन, ठीक है। और माइनस वन जैसे आप इसके अंदर रखेंगे y का वैल्यू कितना आ जाएगा, वन। बच्चों ये इसका मिनिमम वैल्यू होगा क्योंकि मॉड का मिनिमम वैल्यू जीरो होता है, ठीक है। और जीरो प्लस वन यानी y का मिनिमम वैल्यू कितना होगा, वन, और वो कब आएगा, माइनस वन पे। और अब आपको तो पता ही है जब आप इसमें x को जीरो रखेंगे तो y कितना आ जाएगा, टू, ये वन आ गया, ये आपके पास आ जाएगा टू, और इस तरीके से ये ग्राफ जो है वो बन जाएगा। इधर ऐसे बन रहा है और इधर भी ऐसा भी बन जाएगा। अब बच्चों अगर ये ग्राफ आप बना सकते हैं तो ध्यान से देखें, यहाँ पे माइनस थ्री भी आएगा और यहाँ पे कितना आएगा, थ्री। अब क्या क्या बोला गया है, एक तो y is equal to zero बोला गया है, y is equal to zero ये लाइन है। अब मैं इसको ड्रॉ करता हूं, है ना भाई, व्हाइट पेन से अपन इसको ड्रॉ कर लेते हैं। Y is equal to zero ये ऐसा बन गया, ठीक है। अगला ये कर्व आपके पास बन गया, ये कर्व अपने पास बन गया, ठीक है। एक सेकेंड, इसको एक ही लाइन बना देते हैं, ये कर्व, ठीक है। और नेक्स्ट बोला गया x is equal to three और x is equal to minus three, तो ये आ गया माइनस थ्री और ये आपके पास कितना आ गया, ठीक है। और यहां पे मैं ये देख पा रहा हूं ये वाला पॉइंट आ गया माइनस। तो बच्चों अब अपन ये वाला एरिया और ये वाला एरिया निकालना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि बाउंड ये दोनों हो रहे हैं। इसको मैंने बोल दिया ए वन और इसको मैंने क्या बोल दिया ए टू, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अब ये एरिया कैसे निकाल निकाल सकते हैं आप, इसको लिख लें A one plus A two is equal to total area. तो ए वन किसके इक्वल आएगा, इंटीग्रेशन माइनस थ्री से लेकर माइनस वन। और बच्चों इस लाइन का y, अब मेरी बात सुनना, इस लाइन का y कैसे निकालेंगे, तो भाई यहां पे इससे y निकल जाएगा। अब मॉड या तो पॉजिटिव के साथ खुलेगा या नेगेटिव के साथ। अब वो पता कैसे करेंगे बच्चों, माइनस थ्री से माइनस वन से कम कोई भी वैल्यू ले लो, है ना, जैसे माइनस टू ले लिया, माइनस टू इसमें रखोगे तो ये वैल्यू नेगेटिव आ रहा है, और नेगेटिव का मॉड किसके साथ खुलता है, नेगेटिव के साथ खुलता है, है ना भाई, मॉड ऑफ एक्स से पॉजिटिव में एक्स होता है और नेगेटिव में माइनस एक्स होता है। तो यहां पे एक्स प्लस वन है, तो आप बोलोगे सर यहां पे if If x is less than minus one तो इसका मॉड नेगेटिव के साथ खुलेगा तो y किसके इक्वल हो जाएगा, minus times of x plus one और प्लस वन। तो बच्चों यहां से y किसके इक्वल आ जाएगा, माइनस एक्स, तो यहां लिख दीजिए माइनस एक्स डी एक्स। क्या इसका इंटीग्रेशन कर सकते हैं, minus x square divide by two from minus three से लेकर माइनस वन। बच्चों माइनस वन रखा तो ये आ जाएगा minus one by two minus ये आ जाएगा minus nine divide by two, तो ये आंसर कितना आ जाएगा eight by two which is equal to four. ये तो हो गया ए वन। अब मुझे क्या निकालना है, ये ए टू। अब बच्चों ए टू का y निकालना है तो इसका y कैसे निकालोगे, ये मॉड देखना पड़ेगा। अब माइनस वन से बड़ी कोई भी वैल्यू जीरो रखो, पॉजिटिव वैल्यू आ रही है और पॉजिटिव का मॉड पॉजिटिव के साथ खुलता है तो ये x प्लस वन और प्लस वन यानी x प्लस टू हो जाएगा। तो ए टू निकाल लीजिए, a two is equal to minus one से लेकर थ्री और ये कितना आ जाएगा x plus two and d x. अरे बच्चों इसका इंटीग्रेशन कर सकते हो क्या, x square by two plus two x from from कहां से कहां तक, माइनस वन से लेकर थ्री तक। अरे वैल्यू डालना और इसका वैल्यू कमेंट बॉक्स में बता देना, a one plus a two का आंसर कितना आ रहा है और ये तुम्हारा सही। बच्चे मॉड से डरते हैं, पर तुम अगर ध्यान से देखोगे कि भाई ये मॉड बस खोलना ही तो है प्लस और माइनस से, क्या मुश्किल है क्या, नहीं ना, तो इजीली तुम ये इसको कर सकते हो। बस ये देखना है कि भाई मॉड के अंदर वाली वैल्यू अगर नेगेटिव है तो नेगेटिव से खुलेगा और अगर अंदर वाली वैल्यू पॉजिटिव है तो फिर किससे खुल जाएगा, पॉजिटिव से। चलिए आगे चलते हैं, अगले सवाल की बात करते हैं। ये है सवाल आपके पास और ये सवाल जो है वो देखा देखा भी तुम्हें लगेगा अगर अपन इसका कर्व बनाएंगे। पहला y is equal to कितना बोला है बच्चों, मॉड x, यानी y कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है ना, y नेगेटिव नहीं हो सकता, तो सिर्फ अपन पॉजिटिव y की बात करेंगे। और ये कर्व कैसे बनेगा, स्क्वायर करोगे तो x is equal to y square और x is equal to y square का कर्व कैसा होता है बच्चों, ऐसा, और नीचे नहीं बनाएंगे, क्यों, क्योंकि y नेगेटिव कभी नहीं हो सकता, तो सिर्फ इतना सा ये कर्व बन जाएगा। नेक्स्ट कर्व क्या बनेगा बच्चों, यहां से x is equal to two y plus three है, तो x को जीरो किया तो y कितना आ जाएगा, माइनस थ्री बाई टू, और सिमिलरली y को जीरो किया तो x कितना आ जाएगा आपके पास थ्री, है ना। एक सेकेंड रुकना, यहाँ पे उल्टा ले लिया अपन ने, ये माइनस थ्री बाई टू आ गया और ये कितना आ गया आपके पास थ्री। क्या इन दोनों को जोड़ के तुम लोग एक लाइन बना सकते हो और ये ऐसा जाके आगे मिल जाएगी, ऐसा कर्व आपके पास बन जाएगा। ये यहीं पे रुका हुआ है ना, और ये लाइन ऐसी बन गई। एंड एक्स एक्सिस, चलिए अब इन इसको शेड करते हैं, कौन सा रीजन आपका बन रहा है बच्चों। एक्स एक्सिस ये आ गया है ना, एक्स एक्सिस ये आ गया, लाइन ये वाली लाइन आ गई और कर्व आपके पास ये आ गया, ये आपके पास क्या आ गया कर्व। तो आपको ये वाला पॉइंट भी तो निकालना पड़ेगा, ये वाला पॉइंट। अब ये पॉइंट कैसे निकाला जाए तो ध्यान से देखिए, इसको निकालने के लिए मैंने क्या किया, मैंने बच्चों यहां पे यहां पे देखा x यहां से आप कितना बोल सकते हैं y स्क्वायर, बोल सकते हैं। और ये उठा के इसमें रख दो, जैसे ये उठा के इसमें रखोगे two y plus three is equal to कितना आ जाएगा वाई स्क्वायर, यानी y square minus two y minus three is equal to कितना आ जाएगा जीरो। तो बच्चों इसके फैक्टर कर लीजिए, y square minus three y plus y minus three is equal to zero. तो y का वैल्यू एक तो थ्री आ जाएगा और एक माइनस वन। क्या y कभी नेगेटिव हो सकता है क्या? नहीं, तो माइनस वन नहीं चलेगा, सिर्फ कौन सा चलेगा थ्री, यानी ये पॉइंट क्या आ जाएगा y is equal to three. और बच्चों y को अगर तुम थ्री रखोगे तो x कितना हो जाएगा यहाँ पे नाइन। ये ध्यान रखना, बच्चे यहाँ पे थ्री लिख देते हैं, वो गलत है, है ना, क्योंकि y three है पर x कितना है नाइन। चलिए अगर ये आपके पास बन चुका है, अब मैं इसका कर्व निकाल, एरिया निकालने की कोशिश करता हूं। बच्चों देखो मैं क्या कर रहा हूं, मैंने ये सोचा कि सबसे पहले मैं इस पूरे एरिया निकालने के लिए मैंने क्या किया, जीरो से लेकर नाइन तक इसका कर्व निकाल लिया, ठीक है। क्या किया मैंने, पूरे का एरिया निकाल दिया और उसमें से कौन सा एरिया माइनस कर दिया, ये ट्रायंगल वाला, है ना। अब, अब ये एरिया कैसे निकलेगा, ध्यान से देखें, total area is equal to integration from zero से लेकर नाइन। बच्चों जीरो से नाइन किसका y, इस वाले कर्व का, इसका y आप यहां से कितना बोल देंगे, under root of x dx, under root of x dx minus, minus क्यों किया, प्लस नहीं करना है, माइनस करना है, क्योंकि बच्चों इसमें ये वाला भी आ गया, ये वाला भी, पर मुझे ये इंक्लूड नहीं करना था, सिर्फ ये यहीं तक ही लेना था। तो ये वाला क्या एरिया होगा भाई बताइए, माइनस हो जाएगा थ्री से लेकर नाइन, थ्री से नाइन, और इस लाइन का y, इस लाइन का y है x minus three divide by two, और यहां कितना आ जाएगा dx। अरे ये इंटीग्रेशन हो जाएगा तुमसे x की power three by two upon three by two from zero से लेकर नाइन, माइनस इसका integration x square one by two तो बाहर निकालो, x square by two minus three x from three से लेकर नाइन। अरे वैल्यू डाल सकते हो क्या, इजीली हो जाएगा, नहीं होगा, नाइन डालोगे ये कितना आ जाएगा थ्री ट्वेंटी सेवन, कैंसिल हो जाएगा, एटीन आ जाएगा, ये वैल्यू तो कितना आ जाएगा एटीन प्लस, और ये तो तुमसे सॉल्व हो ही जाएगा, नाइन डाल देना, थ्री डाल देना और इसको सॉल्व कर लेना। अरे हो जाएगा क्या, करूं मैं, कर लोगे, चले आगे। तो इस टाइप का सवाल भी अब तुमसे बन जाएगा, ठीक है। चलते हैं आगे, और क्या क्या बन सकते हैं सवाल, ये रहा यूजिंग इंटीग्रेशन। ये अब ये सवाल तुम्हारा होमवर्क है, ठीक है। और यार ये वाले सवाल मैं बहुत ज्यादा लेकर आया हूं, उसका रीजन बताता हूं, क्योंकि कहीं ना कहीं इस टाइप के सवाल वो बहुत ज्यादा पूछते हैं जब area between the two two curves है ना। तो एक तो आपको पैराबोला दे रखा है, एक आपको क्या दे रखा है, लाइन दे रखी है, और उन दोनों के बीच का एरिया जो है वो पूछता है, और ये हर दूसरे साल में ये पूछ लेता है, ठीक है। तो इसका तुम्हें ध्यान भी रखना है। चलते हैं आगे, आगे चलते हैं, ये रहा। अब बच्चों इस टाइप का सवाल भी आपके पास आ सकता है जो अपन ने डिस्कस किया था। क्या बोला गया है आपको, बोला गया है एक ट्रायंगल का एरिया निकालना है। अब इस ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालें, तो सबसे पहले आप इसके पॉइंट्स मार्क कर लीजिए। आपने क्या किया, इसके पॉइंट्स मार्क कर दिए। तो भाई यहाँ पे पॉइंट कौन कौन से देखें, सबसे पहला पॉइंट है टू कॉमा जीरो, इसको अपन ने पी बोल दिया, ठीक है। ये पॉइंट कौन सा है, टू कॉमा जीरो।
ये y हो गया और ये आपके पास क्या हो गया x। अगला नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों फोर कॉमा फाइव, यहाँ पे फोर होगा और यहाँ पे आपके पास फाइव होगा, ये फोर कॉमा फाइव, इसको अपन क्यू बोल देते हैं फोर कॉमा फाइव। और नेक्स्ट क्या है आपके पास r which is six comma three, है ना, ये सिक्स कॉमा थ्री यहाँ पे कहीं होगा, ये हो गया r which is six comma three. चलिए इन तीनों को मिला दीजिए, ये अपन ने मिला दिया। अब मुझे ये जो ट्राइंगल बना है ना, इसका एरिया निकालना है, बहुत आसान है निकालना, कैसे निकाला जाए ध्यान से देखिए बच्चों। सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इन लाइन की इक्वेशन निकाल देंगे। कौन कौन सी line, P Q, Q R और आर पी। कैसे निकालते हैं अगर बच्चों ये देखो कंसेप्ट देख लो, इलेवेंथ क्लास में जिन्होंने नहीं पढ़ा था। अगर दो पॉइंट्स हैं आपके पास, ये पहला पॉइंट है एक्स वन वाई वन और दूसरा पॉइंट है आपके पास एक्स टू वाई टू, और इन दोनों से पास होने वाली लाइन की इक्वेशन लिखना है तो ये बनती है y minus y one is equal to y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one. इस तरीके से आप इस लाइन की इक्वेशन लिख सकते हैं। और अगर आप ये लिख लेंगे तो ध्यान से देखिए, आप सबसे पहले कौन सी लाइन लिखना चाहते हैं, पी क्यू, तो अपन पी क्यू लाइन यहां पे लिख लेते हैं। पी क्यू लाइन क्या होगी, y minus zero is equal to x minus two और इसका slope five upon two, cross multiply किया, two y is equal to five x minus ten, ये पहली इक्वेशन, ठीक है। सिमिलरली मैं कौन सी इक्वेशन लिखूंगा, यहां पे मैं लिख देता हूं Q R. Q R equation यानी क्यू और आर से पास होने वाली लाइन, तो ये क्या बनेगी, ये बन जाएगी y minus five is equal to x minus four और इसका स्लोप, इसका स्लोप होगा बच्चों five minus three, two upon minus two, यानी ये हो जाएगा माइनस वन। तो बच्चों यहां से y का वैल्यू कितना आ जाएगा, माइनस एक्स प्लस नाइन, ये क्यू आर लाइन होगी। सिमिलरली आप कौन सी लाइन लिख देंगे, पी आर। बच्चों पी आर लाइन भी सेम इसी तरीके से लिख दीजिए, y minus zero is equal to x minus two और इसका स्लोप, इसका स्लोप कितना हो जाएगा, थ्री अपॉन फोर, कितना हो जाएगा आपके पास थ्री अपॉन फोर। तो यहां से y किसके इक्वल आ जाएगा, three x upon four minus three upon two, इस तरीके से। अब यहां पे तीनों का y आप निकाल चुके हो, है ना, इन तीनों के y आप निकाल चुके हो। अब एरिया कैसे निकालें, तो ध्यान से देखें बच्चों, ये एरिया निकालने के लिए मैंने देखा सबसे पहले आप इंटीग्रेट कर दीजिए टू से लेकर फोर, y, y किसका लिखेंगे अपन, पी क्यू का, प्लस प्लस फोर से लेकर सिक्स किसका y लिखेंगे, क्यू आर का। और इसमें से देखो ये वाला प्लस ये वाला किया तो आपने देखा ये वाला एरिया भी ऐड हो गया, तो ये वाला एरिया क्या कर देंगे, माइनस, तो माइनस कितना हो जाएगा, इंटीग्रेशन टू से लेकर सिक्स वाई, वाई ऑफ कितना हो जाएगा, पी आर।
y of कितना हो जाएगा पी आर। तो इस तरीके से आप पी क्यू, क्यू आर और पी आर का जब वैल्यू रख देंगे y का, तो यहाँ पे जैसे ही रखेंगे क्या इसका कैलकुलेशन आप कर पाएंगे। देखो ये जो चैप्टर है ये बिल्कुल कैलकुलेशन बेस्ड है। अगर कैलकुलेशन तुम्हारी अच्छी है तो आसानी से तुमसे हो जाएगा, और नहीं है तो फिर तुम कहीं ना कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक करने के चांसेस तुम्हारे रहेंगे। तो भाई एक काम और कर सकते हो इसमें, ये काम तो तुम्हें करना है। देखो इसके, इसका शॉर्टकट में ढूंढ लेना, ऐसा मत करना इसमें डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देना, हो गया फिर तो फिर मार्क्स नहीं मिलेंगे, है ना। तुम्हें करना तो यही है, पर हाँ इसका आंसर क्रॉस चेक करना है तो आप एरिया का फॉर्मूला लगा के इसका एरिया निकाल सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। यार देखो कैलकुलेशन तुम लोग देख लेना, आगे चलते हैं। अगला यूजिंग इंटीग्रेशन एरिया, और ये वाला क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ठीक है, फिर से ये देखो सारे पीवाईक्यूज हैं जो मैं लेकर आया हूं, और इस टाइप का सवाल अभी अभी मैं अपन ने तीसरी बार देखा है, तो ये पीवाईक्यू ये वाला रिपीट बहुत ज्यादा हो रहा है और इसकी प्रैक्टिस आपको बहुत अच्छे से होनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ, जो सवाल बोलता है ये रहा। अब देखो इसने एक और एक और वो वो अपन ने जो ट्रायंगल का एरिया निकाला था वहां पे वर्टिसेस दे रखे थे, यहाँ पे साइड्स दे दी, तो कुछ अलग चीज थोड़ी ना है, ये तो और आसान है। देखें आप क्या करें भाई, इन लाइंस को बना लें। इन लाइंस को किस तरीके से बनाएंगे देखें भाई, यहाँ पे अपन ने एक्स एक्सिस बनाया, ये आपने वाई एक्सिस बना दिया, ठीक है। अब ये वाली लाइन बनानी है, तो ये वाली लाइन किस तरीके से बनाएंगे, ग्रीन पेन ले लीजिए, एक्स की वैल्यू को जीरो रखिए, वाई आ जाएगा फोर और ये आ जाएगा टू, इस तरीके से ये लाइन आपकी बन जाएगी, ठीक है। थोड़ा अच्छे से बनाएगा, ये आपके पास ऐसी बन जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पे ये वाला पॉइंट था टू, है ना, और ये आ गया आपके पास फोर, ठीक है। अगला यहाँ पे x को y को जीरो किया तो x to ही आ रहा है, पर यहां से माइनस थ्री आ रहा है, ये लाइन आ गई, ठीक है, ऐसी लाइन आपके पास बन गई। और नेक्स्ट ये लाइन लिख लीजिए आप, three x minus two y is equal to six, ये लाइन है आपके पास two x plus y is equal to four. और अगली लाइन कौन सी आएगी, ये वाली, देखें भाई ये आ जाएगा माइनस फाइव और यहां से आ जाएगा फाइव बाय थ्री, इस तरीके से। और आपको दिख रहा है एक ट्राइंगल बनता हुआ, ये ट्राइंगल बन रहा है, है ना। इस वाले ट्राइंगल को मैंने बोल दिया P, Q और R। बच्चों Q point तो डायरेक्ट निकल गया टू कॉमा जीरो। आपको कौन कौन सा पॉइंट निकालना है, एक P point निकालना है और एक R point निकालना है। P point कैसे निकालेंगे, वो इस लाइन और इस लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। ये वाली लाइन आपने गिवन है x minus three y plus five is equal to zero. अभी कैसे निकालेंगे आप ध्यान से देखिए, आप इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए। तो यहां से x का वैल्यू इसमें रख दीजिए, टू टाइम्स ऑफ x यानी थ्री वाई माइनस फाइव और plus y is equal to four, तो ये कितना आ जाएगा छः, seven y is equal to fourteen, यानी y का वैल्यू कितना आ गया टू। बच्चों y का वैल्यू टू रख दीजिए इसके अंदर, x का वैल्यू आ जाएगा वन, है ना। तो ये वाला पॉइंट क्या आ गया वन।
ठीक है, ये वन आ गया, ये टू आ गया, और ये आर वाला पॉइंट निकालना है। आर वाला पॉइंट कैसे निकलेगा, एक तो इस वाली लाइन और एक इस वाली लाइन से। तो भाई यहां से x का वैल्यू इसमें रख देते हैं, तो three times of x which is three y minus five, और साथ में कितना आ जाएगा minus two y is equal to six. तो कितना आ गया भाई नाइन माइनस यानी seven y is equal to पंद्रह और छः इक्कीस, तो y कितना आ गया थ्री। बच्चों y को थ्री रख दो इसके अंदर, है ना, y को कितना रख दो थ्री, तो छः और छः बारह, यानी x कितना आ जाएगा चार। अब ये सॉल्व करना आसान हो गया। कैसे देखना, सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो आपको एरिया निकालना था। अब मैं इस इस ट्रायंगल को कुछ इस तरीके से बना लेता हूं, ठीक है। देखो यहां पे इसको अपन येलो से या व्हाइट से मार्क कर देते हैं, ये वाला एरिया अपन को निकालना है, ठीक है। ये वाला पॉइंट आपको पता है वन है, तो भाई आप चालू करिए वन से लेकर, है ना, वन से लेकर यहां से चालू किया और यहां से कहां तक चले, पी से लेकर आर, आर वाला पॉइंट अपने पास फोर आ रहा है, ठीक है, वन से लेकर फोर, तो एरिया क्या हो जाएगा, एरिया का एक्सप्रेशन आ जाएगा इंटीग्रेशन वन से लेकर फोर, वन से लेकर फोर में आप क्या करेंगे, वन से लेकर फोर में y ऑफ पी आर लिख देंगे, और पी आर की इक्वेशन तो आपको पता ही है, यहां से y क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा x plus five upon three. Calculation based सवाल है पूरा। अब बच्चों इस वाले में ये वाला एरिया भी आ गया और ये वाला भी आ गया, इन दोनों को क्या कर देंगे आप, माइनस कर देंगे, तो माइनस कर दीजिए, माइनस कहां से कहां तक, ध्यान से देखिए। अब बच्चों ये वाला एरिया मुझे निकालना है, ठीक है, और एक ये वाला एरिया मुझे निकालना है। अब ये वाला एरिया अगर मुझे निकालना है तो मैं कैसे निकाल सकता हूं, ध्यान से देखिए, ये वाली लाइन मुझे पता है, तो ये वन से लेकर टू तक चल रही है, तो माइनस इंटीग्रेशन वन से लेकर टू, और ये पी क्यू लाइन का y, तो यहां से y कितना आ जाएगा फोर माइनस टू एक्स, और प्लस है ना, क्योंकि ये भी माइनस करना है अपन को, कहां से कहां तक, टू से लेकर फोर तक, टू से लेकर फोर किसका y, इस वाली लाइन का, which is three x minus six divide by two और dx। क्या अब तुम इसको सॉल्व कर पाओगे? मेन चीज क्या है, आपको इसका एक्सप्रेशन लिखना है बस। अब इस एक्सप्रेशन के बाद इसका कैलकुलेशन तो बहुत आसानी से आप सॉल्व कर लोगे। हाँ, कई बच्चे इसको y के टर्म्स में भी निकाल लेते हैं, ठीक है, यहां से यहां तक, फिर यहां से यहां तक माइनस करके और वेस्ट पर। अब वो तुम्हारे ऊपर है, x के रिस्पेक्ट में या y के रिस्पेक्ट में, जैसे तुम कंफर्टेबल हो वैसे तुम निकाल सकते हो। तो दोनों टाइप से ये ट्रायंगल का एरिया पूछ सकता है। अब अगला सवाल आपसे बोला गया, find the area of the smaller region bounded by. देखो ये इंपॉर्टेंट सवाल है और ये NCERT और एग्जाम्पलर में दोनों में दे रखा है, एक में ए स्क्वायर बी स्क्वायर और ए बी के टर्म्स में दे रखा है, एक बार वैल्यू देकर दे रखा है। देखिए भाई यहां पे सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक इलिप्स बना लेंगे। इलिप्स किस तरीके से बनेगा, ये इलिप्स आप इजीली बना सकते हैं, ऐसा कुछ इलिप्स आपके पास बन जाएगा। और नेक्स्ट क्या बन जाएगा, यहां से लाइन बन जाएगी, ये लाइन आप इजीली फिर से बना सकते हैं। देखें भाई ये लाइन आपके पास बन जाएगी ऐसी, यहां से चालू करेंगे।
ये लाइन। अब लाइन बन चुकी है, इलिप्स बन चुका है। आप मुझे ये बता सकते हैं स्मॉलर रीजन कौन सा है, स्मॉलर रीजन कौन सा है? तो आप बोलोगे सर स्मॉलर रीजन मेरे पास ये वाला है। अब ये एरिया मुझे निकालना है। अब ये एरिया कैसे निकालें, मेन बात वो है। तो ध्यान से देखें, ये जीरो है और बच्चों ये वाला पॉइंट कौन सा है, थ्री। अब ये एरिया निकालने के लिए मैंने क्या किया, देखो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में इस इलिप्स के एरिया में से इस ट्रायंगल के एरिया को माइनस कर दिया, इजीली निकल जाएगा। तो कैसे निकालेंगे, area is equal to integration zero से लेकर थ्री, जीरो से थ्री, और यहां पे इस इलिप्स में y निकाल सकते हो क्या, इसका y आ जाएगा टू बाय थ्री, है ना भाई, यहां से y square upon four is equal to nine minus x square upon nine. तो इसको इधर ले गए two by three under root of nine minus x square minus minus इस ट्राइंगल का एरिया विच इज जीरो से लेकर थ्री, और इस लाइन का y which is equal to कितना आ जाएगा, y by two is equal to three minus x divide by three. तो ये आ जाएगा टू बाई थ्री और three minus x and d x. क्या अब तुम ये सॉल्व कर लोगे? ये तो एक्सप्रेशन वो स्टैंडर्ड वाला बन गया, ये बन जाएगा two by three into x upon two under root nine minus x square plus nine by two sine inverse x upon three. From limit कहां से कहां तक है, जीरो से लेकर थ्री तक। अब जैसे ही तुम इसके अंदर ये डालोगे ये आ जाएगा टू बाई थ्री, भाई जीरो थ्री डाला तो ये जीरो और यहाँ पे नाइन और नाइन पाई अपॉन कितना आ जाएगा फोर, और जीरो पे तो जीरो ही आ जाएगा। माइनस माइनस टू बाई थ्री निकाला, इसका integration three x minus x square by two from zero से लेकर थ्री, तो भाई ये आ जाएगा माइनस टू बाई थ्री और यहाँ पे थ्री रख दो भाई, थ्री रखोगे तो nine minus nine by two which is equal to nine by two और जीरो पे ये आ जाएगा। इसको सॉल्व करते हैं यार, ये इससे थ्री टाइम्स गया और ये इससे टू टाइम्स गया, ये आ जाएगा three pi by two minus, ये इससे कैंसिल हो गया और ये इससे three times minus three square unit, ये आपका फाइनल आंसर। और इसको डायरेक्ट भी कर सकते थे पर उसमें मार्क्स नहीं मिलेंगे। देखो डायरेक्ट क्या होगा, इस इलिप्स का एरिया मुझे पता है पाई ए बी है, अगर मेंस में आए तो वैसे कर लेना। इसका एरिया अपन को पता है पाई ए बी है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में इसका एरिया हो जाएगा पाई ए बी बाय फोर, ठीक है, कितना हो जाएगा pi A B divide by four minus, देखो इस ट्रायंगल का एरिया कितना हो जाएगा half base into height which is equal to half A B. इससे आपके पास डायरेक्ट अब ए और बी का वैल्यू थ्री और टू रख दो, आपके पास ये सेम एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा। तो दोनों में से किस, इसमें मार्क्स नहीं मिलेंगे ना, ऐसे मत करना, मैं तो मना करूंगा। हाँ अगर एक नंबर में तो ये काम कर सकते हो, पर अगर चार नंबर में तो पूरा सजा के अच्छे से, है ना, मेहंदी सजा के रख देना। चलिए लिख लीजिए, लिख लीजिए, चलते हैं आगे, आगे चलते हैं। जोश कम तो नहीं हुआ, ठीक है, रौनक सर का तो नहीं होगा, अब तुम्हारे ऊपर है, तुम्हारा हो रहा है या नहीं हो रहा है भाई, पूरे एक एक चैप्टर को अच्छे से करके जाना है ना, क्योंकि मेहनत जो है वो रंग लाने वाली है, ठीक है। कब? छह तारीख को, हाँ छह जून को। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। ये रहा आपको बोला गया। अब ये इस, बिल्कुल इजी टाइप के जो सवाल है वो भी कभी-कभी ये पूछ सकता है। ये बोलता है y is equal to x square और y is equal to x, है ना। इसमें दो टाइप के सवाल है, ये एग्जाम्पलर में दो टाइप के सवाल है। एक तो ये है, एक y is equal to mod x है। दोनों को अपन यहीं पे डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। Y is equal to x square ऐसा लाइन होता है और y is equal to x ये एक ऐसी लाइन होगी। दोनों का इंटरसेक्शन आसानी से निकाल सकते हैं। Y is equal to x square इसके अंदर रख दीजिए, जैसे इसके अंदर रखेंगे x square is equal to x आ जाएगा, यानी x का वैल्यू जीरो और वन आ जाएगा। तो ये पॉइंट आपके पास जीरो हो गया और ये पॉइंट आपके पास कितना हो गया, वन। अब मुझे ये एरिया निकालना है, ये वाला। अब ये एरिया कैसे निकालें, तो एरिया का एक्सप्रेशन हो जाएगा इंटीग्रेशन जीरो से लेकर वन, जीरो से one y of line, y of line कितना है बच्चों, x minus y of curve x square है और dx, इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा x square by two minus x cube divide by three from zero से वन, और जैसे ही डालोगे ये आ जाएगा one by two minus one by three which is equal to one by six. एक एक क्वेश्चन तो ये हो गया। अब यहां पे वो दूसरे टाइप का सवाल भी पूछता है जब वो बोलता है y is equal to x square और दूसरा क्या बोला गया है y is equal to mod x है। अब बच्चों आप देखोगे तो यहाँ पे दो दो एरिया बाउंड होंगे, जितना इतना है ये इतना उतना भी होगा, ठीक है, मतलब जितना इधर है उतना ही इधर भी होगा। तो दो टू टाइम्स इसको कर देना, उसका आंसर वन बाई थ्री आ जाएगा। वो आगे आने वाला है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। एग्जाम्पलर में वो सवाल है, तो दोनों में से कुछ भी आए आप इसको ईजिली कर सकते हैं। इसका आंसर तो वन बाई सिक्स होगा। चले आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, अगली बात करते हैं। नेक्स्ट देखें, अगला अपन को बोला गया है ये रहा, बेहतरीन सवाल है और सबसे ज्यादा अगर कैलकुलेटिव कोई सवाल हो सकता है वो है ये, ठीक है, इससे ज्यादा कैलकुलेटिव वो सवाल कोई नहीं बनेगा। देखें आपको बोला गया एरिया बिटवीन टू सर्कल्स, दो सर्कल के बीच में एरिया अपन को निकालना है। अब देखें भाई, अगर आप इन सर्कल्स को ड्रॉ करेंगे, पहला सर्कल जिसका सेंटर जीरो कॉमा जीरो है, जिसका सेंटर क्या है जीरो कॉमा जीरो है और रेडियस फोर है, ठीक है। अब अपन इसको ड्रॉ कर लेते हैं, पहले ध्यान से देखें, अपन इसको ड्रॉ करने के लिए यहाँ पे वाई एक्सिस बना दिया, एक सेकेंड, वो अपन थोड़ा सा टिल्ड हटाओ यार, इसको नए बना लेते हैं। हाँ देखें, ये अपने पास वाई एक्सिस बन गया और साथ के साथ मैंने एक्स एक्सिस भी बना दिया, ठीक है। ये तो सिंपल सा जो सर्कल आपको गिवन है वो हो गया, ठीक है। अब आपको दूसरा सर्कल बोला है, देखो अब इसकी पहले मार्किंग कर लेते हैं। ये जीरो हो गया बच्चों, ये वाला पॉइंट हो गया टू, ये पॉइंट हो गया माइनस टू और इसका रेडियस भी टू है। अब ये वाला जो सर्कल है उसका सेंटर क्या है, इसका सेंटर है बच्चों टू कॉमा जीरो, और अगर टू कॉमा जीरो देखोगे वो ये पॉइंट है और इसका रेडियस कितना है टू है। तो अब ये वाला सर्कल कैसा बनेगा, ये वाला सर्कल कुछ ऐसा बन जाएगा, ऐसा। अब मुझे बता सकते हो क्या कि कौन सा एरिया जो है वो बाउंड हो रहा है? आप बोलोगे सर ये और ये, है ना। अब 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 मुझे ये बताओ, क्या ऊपर और नीचे दोनों का एरिया निकालोगे? नहीं। क्या करोगे, ऊपर वाले का एरिया निकाल के क्या कर दोगे, सीधे सीधे नीचे वाले का डबल कर दो, मतलब ऊपर वाले का निकाल के उसको डबल करोगे, टोटल आपका आंसर आ जाएगा। अब ये निकाले कैसे, मुझे ये वाला एरिया निकालना है, ये वाला, ये वाला एरिया, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब यहां मैंने क्या किया, इसको अलग अलग कर दिया, एक तो येलो कलर से शेड कर दिया, एक को मैं ग्रीन कलर से या व्हाइट कलर से शेड कर देता हूं, क्योंकि दोनों की छत जो है बच्चों वो अलग अलग है, है ना। इसको अपन ग्रीन से कर देते हैं या फिर ब्लू से कर देते हैं। चलिए ये ऐसा बन जाएगा, ये यहां तक चलेगा, ठीक है, ये ऐसा बन गया, ठीक है। ऐसा क्यों किया, क्योंकि दोनों की छत क्या थी, अलग अलग थी। चलिए ऐसा आपके पास बन गया। अब ये एरिया मैं निकाल के उसका डबल करूंगा ताकि मेरे पास नीचे वाला भी आ जाए, ठीक है। तो टोटल अपना आंसर क्या हो जाएगा, यहां लिख लेते हैं, area is equal to two times of integration. अब बात आती है सर ये पॉइंट कैसे निकालें, ये वाला पॉइंट निकालना है। अब इस पॉइंट को निकालने के लिए आप क्या कर सकते हैं, ध्यान से देखिए, आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। जब दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे बच्चों ये आ जाएगा x square minus four x plus four plus y square is equal to four, और ये कर दे रखा है x square plus y square is equal to four. दोनों को सब्ट्रैक्ट किया, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर ये भी गया, यानी यहां आ जाएगा minus four x plus four is equal to zero, यानी एक्स कितना आ जाएगा वन। तो ये वाला जो पॉइंट है, ये पॉइंट क्या आ जाएगा आपके पास वन। अब ये पॉइंट अगर वन आ गया तो देखें भाई, इंटीग्रेशन कर दिया जीरो से लेकर वन, जीरो से लेकर वन, किसका वाई, इस वाले सर्कल का, इस वाले सर्कल का, इसका y कितना आ जाएगा under root of four minus x minus two का whole square d x plus plus कहां से कहां तक, वन से लेकर टू तक, किसका y, इस वाले का, which is under root four minus x square और dx। अब इसका फॉर्मूला तो आपको पता ही है, तो area is equal to two times of, भाई यहाँ x की जगह सिर्फ x माइनस टू कर देना, तो x, x upon two under root four minus x minus two का whole square plus a square by two sine inverse, sine inverse x minus two upon two बन गया। और ये कहां से कहां तक डाल देंगे आप, जीरो से वन, प्लस इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा x upon two under root four minus x square plus a square upon two sine inverse x upon from one से लेकर टू। देख लें अब बस, अब तो लिमिट डालनी है, सॉल्व करना है, आंसर आ जाएगा। कर लोगे? हाँ भाई हो जाएगा।
चलिए बहुत ही बढ़िया, आगे चलें, आगे चलते हैं, अगली बात करते हैं। ये रहा, अब देखो ये इनइक्वालिटी वाले सवाल है, इनको अपन पहले भी कर चुके हैं, मैं सिर्फ इसका ग्राफ बना के, ये अपन पहले कर चुके हैं, ठीक है। एक सर्कल है, एक पैराबोला है और इंटीग्रेशन, क्योंकि ये अभी रिसेंट में आए हुए हैं तो इसलिए मैं इसको दोबारा से लेकर आया हूँ। इसमें देखें भाई, ये तो एक सर्कल है ना, इस सर्कल को आप ऐसा लिख सकते हैं x square plus y square is equal to nine by four, और ये आपके पास क्या है, पैराबोला है, y square is equal to four x. तो देखें भाई, ये एक सर्कल है जिसका सेंटर जीरो कॉमा जीरो है, ये इस तरीके से ये सर्कल बन जाएगा और ये कर्व आपके पास कुछ इस तरीके से बन जाएगा। अब बात आती है सर एरिया बाउंड कौन सा निकालना है, क्योंकि ये इनइक्वालिटी है। तो बच्चों देखो इसमें जीरो कॉमा जीरो सेटिस्फाई हो रहा है क्या, और अगर जीरो कॉमा जीरो इसको सेटिस्फाई कर रहा है मतलब इस सर्कल के अंदर वाला पार्ट लेना है। अब इसमें देखो जीरो कॉमा जीरो तो इसके ऊपर ही लाई कर रहा है, पर एक काम करो यहाँ पे फाइव कॉमा जीरो होगा, है ना, फाइव कॉमा जीरो होगा, क्या वो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, कर रहा है। तो इस सर्कल, इस जो पैराबोला है इसके भी अंदर वाला, अब इस सर्कल के और इस पैराबोला के अंदर वाला पार्ट ये आ रहा है और ये आ रहा है। अब ये एरिया कैसे निकालना है, तो उसके लिए आप क्या करोगे, सिर्फ ऊपर वाला निकाल के उसका टू टाइम्स कर दोगे। तो उसके लिए आपको क्या चाहिएगा, ये वाला पॉइंट चाहिएगा। अब ये वाला पॉइंट कैसे निकालेंगे, ये y हो गया, ये जीरो हो गया, ये आपके पास x हो गया। ये वाला पॉइंट तो मुझे पता चल गया कितना आ जाएगा, यहां से इसको जीरो किया तो थ्री बाई टू। बात आती है सर ये वाला पॉइंट निकालना है, तो ये कैसे निकाला जाए, तो आप एक काम कीजिए, इसके अंदर वाई स्क्वायर की जगह फोर एक्स रख दीजिए, तो ये आ जाएगा four x square plus sixteen x minus nine is equal to zero. और अगर ये आ जाएगा तो क्या यहां से आप x निकाल लोगे, और अगर x निकाल लोगे यहां पे देख लेना जीरो से थ्री बाई टू का वो वैल्यू यहां रख देना, जैसे निकालोगे जीरो से लेकर समथिंग इसका कर्व, इसका y माइनस प्लस यहां से यहां तक इसका y, और ये आसानी से हो जाएगा। ये अपन पहले कर चुके हैं इसलिए मैं यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ, ठीक है। ये निकाल लेना, यहां से माना मैंने अल्फा आ गया, तो भाई ये कितना आ जाएगा, area is equal to integration two times zero से लेकर अल्फा, जीरो से अल्फा है ना, अल्फा इससे निकल जाएगा, यहाँ पे किसका y, इसका, which is under root four x plus alpha से लेकर थ्री बाई टू इसका y which is equal to under root nine by four minus x square और डी एक्स, और इसको आप इजीली सॉल्व कर लोगे, हो जाएगा। अब ये चलें आगे, चलें, गर्मी बढ़ती जा रही है, हाँ बहुत ही बढ़िया, मजेदार सवाल आते जा रहे हैं, ठीक है। चलते हैं आगे, देखें भाई ये आपके लिए होमवर्क है, इस टाइप के मैं चार सवाल करवा चुका हूं और ये पांचवा सवाल है, वही एक पैराबोला और एक लाइन। देखो आ, मैं यहाँ पे एक्सिस में सवाल इसलिए लेकर आया हूँ क्योंकि कई बच्चों ने बोला था पिछले में कि सर आ, आप इसी लेक्चर में वो इंक्लूड कर दीजिए सारे सवाल जो हमें करने चाहिए, ठीक है। तो जो बच्चे इसके अलावा मॉक टेस्ट नहीं दे रहे, ठीक है, वैसे तो मैं सबको रिकमेंड करूंगा आप मॉक टेस्ट दीजिए, और और जो चाहते हैं ज़्यादा प्रैक्टिस मिले तो मैं रिपीटेड टाइप के जो सवाल लेकर आया हूँ, मतलब इनके आने के चांसेस उतने ही ज़्यादा हैं क्योंकि देखो सब पी वाई क्यूज है, ठीक है। तो इनको आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, एक एक सवाल की प्रैक्टिस कीजिए, ये आप कर लेना और होमवर्क, और नीचे कमेंट बॉक्स तुम्हारा है हमेशा की तरह, है ना, और बताना कि कैसा आपको आंसर आ रहा है। ये रहा अगला सवाल, ये एक स्टैंडर्ड आपका एग्जाम्पल है, ठीक है। और क्या बोला गया है आपको, area of the region between the two parabola बताना है। बच्चों देखें, ये एक स्टैंडर्ड सवाल है। अगर आप देखेंगे ये पहला पहला पैराबोला आ गया, ये दूसरा आ गया। अब ये दोनों के बीच में ये एरिया बन रहा है, ठीक है। तो उसके लिए मुझे पहले तो ये पॉइंट पता है जीरो है, ये वाई है और ये कितना है एक्स। अपन को क्या निकालना पड़ेगा, अपन को इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना पड़ेगा। ये पॉइंट कैसे निकालेंगे, तो बच्चों ध्यान से देखें, आप यहां से y का वैल्यू लिख सकते हैं x square upon four a और इसको उठा के उसके अंदर रख दीजिए तो यह आ जाएगा x square upon four a का whole square is equal to four a x, यानी x की power four is equal to इधर लेकर आए तो sixty four a cube x, यानी x का वैल्यू एक तो जीरो और एक फोर है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट कितना आ जाएगा, फोर ए। अब बात आती है सर ये फोर ए आ गया, अब ये एरिया कैसे निकालें, तो दो कर्व के बीच में area, area is equal to zero से लेकर फोर ए। बच्चों ऊपर वाले का y, इसका y किससे निकलेगा, इससे, which is equal to under root of four a x minus नीचे वाले का y यहां से निकल जाएगा x square upon four a, और ये कितना आ जाएगा आपके पास dx। क्या अब इसका इंटीग्रेशन कर सकते हो, है ना भाई, ये तो अंडर रूट फोर ए तो बाहर निकालो, इसका हो जाएगा x की power three by two upon three by two, है ना, फ्रॉम जीरो से लेकर फोर ए माइनस इसका integration x cube divide by twelve a from zero से लेकर फोर ए, रखिए और आंसर निकाल दीजिए। इसका फाइनल आंसर क्या आता है बता देता हूं, sixteen upon three a b which is equal to a square, ये इसका फाइनल आंसर आएगा। अरे कर लोगे ना ये तो, बताऊं क्या आगे, हाँ कर लेते हैं, देख लो भाई, ये टू टू फोर हो गया, फोर अपॉन थ्री और यहाँ पे फोर ए रखा, आ, ये एक काम करो इसको सॉल्व मत करो, ये टू बाई थ्री अलग कर दो, है ना, और फोर ए इसमें रखना तो बेस ए में पावर ऐड हो जाएगी, ये हो जाएगा फोर ए का होल स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा फोर ए इसमें रखा तो फोर ए का होल क्यूब यानी sixty four a cube upon twelve a, तो सोलह बत्तीस कितना आ गया, thirty two upon three a square minus sixteen upon three a square which is equal to sixteen a square by three, यही आंसर आ रहा है। कैलकुलेशन है, अब जैसे आप करोगे आंसर आ जाएगा। चलते हैं आगे, अगला सवाल ये रहा, ये सवाल है। अब जो मैं तुमसे बोल रहा था वो ये सेम वही सवाल है, देख लो y is equal to x square है, y is equal to mod x है। अब अब ये y is equal to x square तो आप सीधे सीधे बना दोगे, और y is equal to mod x किस टाइप से बनेगा, एक तो ऐसी लाइन और एक ऐसी लाइन, तो दो एरिया जो है वो बाउंड होंगे और दोनों सिमेट्रिक है, तो एक को निकाल के उसका टू टाइम्स करना, इसका कमेंट बॉक्स में फिर आंसर बताना, इसका आंसर कितना आ रहा है। वहां मैंने सॉल्व करवा दिया था, पर तुम्हें अभी फिर से सॉल्व करना है और आंसर बताना है, ठीक है। चलते हैं आगे अगले सवाल की तरफ, ये रहा। अब ये एक और स्टैंडर्ड सवाल है जो आपके NCERT में और इसके आने के चांसेस हैं दो नंबर में। देखो क्या बोला गया है, y square is equal to four a x है, y square is equal to four a x है और इसकी लेटेस्ट रेक्टम है। बच्चों लेटेस्ट रेक्टम क्या होती है, ये वो लाइन होती है जो एक्सिस के परपेंडिकुलर होती है और फोकस से पास होती है। इसका फोकस ए कॉमा जीरो है तो ये लाइन जो है वो एल आर हो गई।
ठीक है। अगर ये कोऑर्डिनेट निकालोगे ये a और x को इसमें a रखा तो ये a कॉमा टू ए हो गया और ये a कॉमा कितना हो जाएगा माइनस टू। अब बच्चों आप मुझे बता सकते हो ये कर्व है और ये लाइन है, इसके बीच में ये वाला एरिया जो है वो बाउंड हो रहा है। अब ये एरिया कैसे निकालें, तो ध्यान से देखना। ये एरिया निकालने के लिए मैंने क्या किया, ऊपर वाले का एरिया निकाल के उसका टू टाइम्स कर दिया। अब बच्चों ये पॉइंट है जीरो और ये पॉइंट है ए, तो क्या करोगे, जीरो से लेकर ए, जीरो से लेकर ए और इसका y, इसका y कितना है under root times of four a x and d x. अब भाई इसको सॉल्व कर लेते हैं, फोर इसको बाहर निकाला तो टू अंडर रूट ए और x की power three by two upon three by two from zero से लेकर ए, भाई रख दीजिए, ये आ जाएगा एट, ये फोर कैसे लिख दे, टू आएगा है ना, ये टू आएगा, इसको टू कर देते हैं, तो ये कितना आ जाएगा four under root a into two by three into a की पावर थ्री बाई टू, यानी ये हो जाएगा eight upon three a square. ये आंसर स्क्वायर यूनिट, ये इसका फाइनल आंसर हो जाएगा, है ना। इसका एक और स्टैंडर्ड कंसेप्ट होता है ना, पर वो आप यहाँ यूज यूज मत करना, एक रेक्टेंगल बना लेते हैं और उसका टू थर्ड जो एरिया होता है वो इसका आंसर होता है, पर वो अभी यहाँ पे यूज़ मत कर लेना, नहीं तो तुम्हारा मास्टर चकरा जाएगा। देखो इस रेक्टेंगल का ये यहाँ पे ज्वाइन करो, है ना, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा फोर ए स्क्वायर, उसका टू थर्ड कितना हो गया, पर वो यहाँ यूज़ नहीं करना, ठीक है, नहीं तो वो बोलेगा ये कौन से रिजल्ट लगा दे, ये मेंस में यूज़ करते हैं अपन, जब आप मेंस की तैयारी करेंगे तो वहाँ पे अपन इसकी बात करेंगे, ठीक है। चलें आगे, चलें आगे बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल आपसे क्या बोलता है, ये रहा अगला सवाल, देखें भाई। इस सवाल में उसने बोला है एक सर्कल है और एक लाइन है। चलिए इसको पहले ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले इक्वालिटी लगा के आप कर्व बनाते हैं, फिर देखते हैं कौन सा रीजन आपको लेना है। X square plus y square is equal to four. बच्चों ये तो एक सीधा सीधा सर्कल हो गया और ये आपने सर्कल बना दिया, ठीक है। और नेक्स्ट आपने क्या बना दिया, नेक्स्ट एक y is equal to zero line है, ठीक है। Y पॉजिटिव का मतलब ऊपर, y पॉजिटिव का मतलब ऊपर, और यहां से दूसरी लाइन आ जाएगी y is equal to under root three x, मतलब एक ऐसी लाइन जिसका स्लोप है रूट थ्री, ये ऐसा बन गया, ठीक है। अब मुझे बताओ कौन सा रीजन मुझे लेना है, तो सबसे पहले तो y पॉजिटिव होना चाहिए, तो ये ऊपर वाला रीजन है ना, ऊपर वाला रीजन। नेक्स्ट इस इसमें जीरो कॉमा जीरो रखो, क्या सेटिस्फाई कर रहा है, और अगर कर रहा है तो जीरो कॉमा जीरो मतलब सर्कल के अंदर वाला रीजन, अंदर वाला मतलब ये ये और ये ये तीनों पर। अब ऊपर वाला ही लेना है तो ये तीनों पे कंसीडर करते हैं। अब अगला y is equal to root three x है, पर यहाँ पे आप देखोगे y is less than equal to था। अब एक काम करो, इस y एक्सिस पे कोई पॉइंट ले लो, वन कॉमा जीरो ये ले लिया। अब वन कॉमा जीरो के इसको जीरो कॉमा वन, क्या जीरो कॉमा वन इसको सेटिस्फाई कर रहा है? नहीं।
और अगर नहीं कर रहा तो फिर इधर वाला ये वाला रीजन आएगा ये ये, तो आप बोलोगे ये, यानी ये तीनों का कॉमन रीजन यही आ रहा है। अब ये ये निकालोगे कैसे? अरे ये तो इतने सारे कर चुके हैं इसके सवाल भाई, ये ये पॉइंट निकाल लोगे ना आप, ये पॉइंट कैसे निकालोगे? ये पॉइंट तो आपको टू आ गया, ये जीरो आ गया। अब ये पॉइंट के लिए आप इसमें y is equal to root three x रख दो, तो x square plus three x square is equal to four, यानी x कितना आ जाएगा यहाँ से वन। और अगर x one आ जाएगा तो आप एरिया बोल दोगे, area is equal to zero से लेकर वन, किसका y? इसका, यानी under root of three x plus one से लेकर टू, किसका y? इस कर्व का, under root four minus x square and d x. क्या इसको तुम सॉल्व नहीं कर पाओगे? और कर लोगे तो आंसर बता देना, ठीक है। कैलकुलेशन इस बार तुम्हारी बहुत ज़्यादा है, हो सकता है ये लेक्चर जो है आ, सवा घंटे का है पर तुम्हें दो घंटे से ज़्यादा लग जाए, क्योंकि कैलकुलेशन जो है वो मेन इस रोल प्ले करती है इस चैप्टर में, ठीक है। चलते हैं आगे, अगले सवाल की बात करते हैं। ये रहा, ये फिर से एक पीवाईक्यू है और यहाँ पे इस टाइप का सवाल मैं बार बार इसलिए ला रहा हूँ क्योंकि इनइक्वालिटी से तुम फैमिलियर हो जाओ। देखें सबसे पहले अपन बात करेंगे कौन से कर्व की y पॉजिटिव है और y is equal to x square plus one. फिर फिर कौन सा y पॉजिटिव है और y is equal to कितना है x प्लस वन, और फिर x है जीरो से लेकर टू। चलिए सबसे पहले अपन कर्व बनाते हैं y is equal to x square plus one. बच्चों y is equal to x square ऐसा होता है, प्लस वन में आप ऊपर वन शिफ्ट कर देंगे ऐसा, या फिर x की वैल्यू रख रख के भी आप बना सकते हैं। Next y is equal to x plus one, तो ये कर्व कैसा बनेगा? देखो जीरो पे इसका वैल्यू वन आ रहा है, ठीक है, जीरो पे इसका वैल्यू कितना आ रहा है वन। अगर इन दोनों को आप सॉल्व करेंगे तो x square plus one is equal to x plus one, यानी एक्स स्क्वायर एक्स के बराबर है, तो x कितना आ गया जीरो और वन। तो भाई यहाँ पे ऐसा कोई कर्व आपके पास बन जाएगा, ये कर्व, ठीक है। अब अपन को कहां से कहां तक देखना है, जीरो से लेकर, ये तो वन आ रहा है, ठीक है, और ये आ जाएगा टू, ये आपके पास आ जाएगा, ये पॉइंट मैंने टू रख दिया। तो जीरो से टू तक में ही देखना है, ठीक है। और कौन सा कर्व लेना है, तो भाई y क्या है, less than equals to x square plus one है, तो जीरो कॉमा जीरो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो भाई कर्व का ऊपर वाला कर्व लोगे है ना, देखो ये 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 वाला, अब मैं ग्रीन से मार्क कर रहा हूं, ये वाला लोगे या ये लोगे, तो आप देखोगे जीरो कॉमा जीरो इधर है, तो इस कर्व के नीचे वाला, इस कर्व के नीचे वाला, इस कर्व के नीचे वाला अपन क्या कर देंगे मार्क। नेक्स्ट y क्या बोला है इसमें less than equals to x plus one, zero comma zero satisfy कर रहा कर रहा है, तो इस लाइन के भी नीचे वाला, इस कर्व के नीचे वाला, इस लाइन के नीचे वाला, वापस से ये इस लाइन के भी नीचे वाला, ठीक है, तो ये ये अपने पास ये लाइन के नीचे वाला बन गया, ठीक है, और लाइन के नीचे वाला ये कर्व के भी नीचे वाला, ठीक है। अगला जीरो से लेकर टू तक में, जीरो से टू तक में, तो देखो सबसे पहले ये तो लेना ही नहीं है, अब जीरो से लेकर कहां तक लेंगे वन, जीरो से लेकर वन, आप क्या कर देंगे y of curve plus one से लेकर टू, वन से टू में कौन सा लेंगे, है ना भाई, ये लाइन ले लेंगे, वन से टू में ये लाइन ले लेंगे, लाइन है x plus one and d x, और इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो इस टाइप का सवाल जब भी आए आप मुझे लगता है सॉल्व कर लेंगे, इसका कमेंट बॉक्स में बता देना क्या आंसर आ रहा है। बाकी ठीक है, उम्मीद करता हूं आज के सारे जो क्वेश्चन है वो तुम अच्छे से बनाओगे, क्योंकि मैंने सिर्फ क्वेश्चन कर करके छोड़ दिया, इसके कैलकुलेशन मैंने बिल्कुल भी नहीं किया। I hope you understood it well. सारे कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गए, नहीं तो वन शॉट आप डिटेल में देख सकते हैं। बाकी यार मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, इससे पॉजिटिव, इससे मोटिवेटेड मिलते हैं। Take care.